बोलिए श्री Prannath प्यार, श्री Satguru महाराज, श्री ज्यावर धाम, स्वामी श्री लालदासी माँ, तीनों पुरी धाम, समस्त सुंदर प्रणाम। सुंदर कदमों लाग करूँ सेजदा, पकड़ के दो पाया, हुक्म करत है मासुक, बीच आशिक के दिल आ। माशुक तुम्हारी आंगना, तुम आंगना के मासु, ए हुक्मे इल्मे दृढ़ किया, हजूर क्यों ना हो टुकटु, हजूर क्यों ना हो टुकटु। प्रीतम मेरे प्राण के आत्म के आधार, सर्व शोभा देने योग्य हो श्रीलीला नित्य विहार, श्रीलीला नित्य विहार। बोलिए श्री Prannath. प्राणाधार आत्म संबंधी धामधनी के लाडले एवं प्यारे श्री सुंदर साथ जी, सबसे प्रथम तुम्हारे श्री चरण में मेरा कोटि कोटि दंडवत प्रणाम। प्राणाधार सुंदर साथ जी, कल के प्रसंग में हमने भुज नगर में घटित होने वाले घटनाक्रम के अंदर पहले दर्शन रण के अंदर सिपाही वेश में मोहम्मद के रूप में, उसके बाद अलग-अलग स्थानों, अलग-अलग मत संप्रदायों के अंदर जो संन्यास, कापड़ी वैरागी, गोरख नाथ के जो मत्स्य नाथ के जो नाथ पंथ के कानफट्टे साधु, और उसके बाद अंतिम में मस्जिदों के मूल्य के पास, काजियों के पास, और उसके बाद अंतिम में देखा कि ब्राह्मण कथावाचकों के पास गए, लेकिन वहाँ कुछ प्राप्त नहीं हुआ। देखा नहीं हमने कल विस्तार से, किसी के पास धार्मिक वेशभूषा का आडंबर था, किसी के पास इसका अहम अहंकार था, किसी के पास हठ योग की क्रियाओं का, सिद्धियों का ज्ञान था। बस कोई तो मन इंद्रियों में ही वशीभूत होकर बैठे थे। धामधनी ने तो एक ही चौपाई में बता दिया है अंदर वाणी के अंदर के चौदह तबके दुनी में किन कहिया न एक अरफ। और आगे भी एक चौपाई में बताया किरंतन में कि लोक जिमी आसमान के, लोक जिमी आसमान के जिनके चित सबल अकल मन, सो आगू ना चल सके रहे हवा बीच सुन। संसार के जीवों के चित लो, शब्द लो या अकल बुद्धि लो, सबके शब्द कहाँ सीमित रह गए? आगू ना चल सके रहे हवा बीच सुन। बस शून्य निराकार में सीमित हो गए। चाहे Veda ओं के ज्ञाता हो, चाहे शास्त्रों के ज्ञाता हो, चाहे उपनिषदों के ज्ञाता हो, चाहे और, और धर्मशास्त्रों के ज्ञाता हो, सब वहां सीमित रह गए। नेतों ने भी वेद, Veda ओं ने उपनिषद, इसमें उपनिषदों में नेति नेति कर कर सुंदर सा जी निराकार में मौन धारण कर लिया, उसके आगे वो जा नहीं पाए। हमारे सौभाग्य की बात है कि धाम धनी ने बेहद से भी परे दिव्य परम धाम का ऐसा अलौकिक अनुपम ज्ञान देकर हमारे अंदर के नेत्रों को खोलकर हमारे मूल तन कहाँ बैठे हैं, हमारा जीव का अखंड मुक्ति का स्थान कहाँ है, और यहाँ से हम वापस लौटेंगे तो जाएंगे तो जाएंगे कहाँ, जीव की मुक्ति कहाँ होगी, आत्मा परात्म में कैसे लौटेगी वापस, और इससे पहले हम कहाँ थे, उसके बाद कहाँ थे, और इस लीला के बाद जाएंगे कहाँ। ये सब सुधि, ये सब ज्ञान की पहचान किसने कराई? धामधनी अक्षरातीत ने करवाई। सुंदर सा जी ये वाणी के माध्यम से पांचवें दिन में जो ये वाणी आई, पांचवा Veda स्वसम Veda आत्मवेद कुलजम वाणी ब्रह्म ज्ञान ने हमारा अंदर का नेत्र खोलकर धामधनी ने पहचान कराकर और संसार के सभी जीवों को सुध देंगे कि तुम्हारा अखंड दिव्य घर ये परम धाम है, आत्मा का घर, और जीव की मुक्ति का स्थान बेहद भूमिका है। अक्षर ब्रह्मांड में तो तुम लीला देखने के लिए आए हो। तो प्राणदा सुंदर साथ जी कल हमने अलग अलग मत संप्रदायों का देखकर अंतिम में श्री देवचंद्र जी हरिदास जी के वहां गए। कहाँ गए? हरिदास जी के वहां गए। वहां एक आत्म भाव की, एक निष्ठा की, सुंदर सा जी एक सखी भाव की भक्ति देखी और हरिदास जी की सेवा में लग गए। कौन? सतदेव चंद्र जी हरिदास जी की सेवा में लगे। हरिदास जी ने भी देवचंद्र जी की इतनी निष्ठा वाली सेवा देखकर उसने भी सोचा कि मैं एक मंत्र दे दूं उसको, मैं एक मंत्र दे दूं। तो मंत्र में हमने कल देखा कि एक ही तरफ माया भी जोर कर रही है, माया भी अपना रूप ले रही है, सुंदर सा जी बल कर रही है, और एक की ओर देवचंद्र जी के अंदर एक आत्म जागृति की और एक परम तत्व की खोज की जिज्ञासा भी अंदर से एक अग्नि की तरह ज्वाला बनकर प्रकट हो रही है कि बस मैं तो परम तत्व को कैसे प्राप्त करूं और धाम धनी के चरणों में पहुंच जाऊं। तो वहां तक प्रसंग में हमने कल अंतिम में देखा सुंदर साथ जी के भद्र भेष होके आना, तो सिर पर मुंडन कराना और वेशभूषा धारण करके ऐसे आना, यहाँ तक हमने पहुंच कर देखा। और यह भी देखा कि माया कितनी बलवान है, गृहस्थी में नहीं पड़ना था देवचंद्र जी को, लेकिन क्या करे, विवश बनकर मजबूर बनकर शादी विवाह तो करना ही पड़ा सुंदर साथ जी। तो कल के प्रसंग में हमने देखा, अंतिम में दो प्रमाण भी देखे पुराणों के, के सौभरी ऋषि और अयाति ऋषि के, कि देखो एक बार तपश्चर्या बहुत समय की हो गई, बहुत साल की तपश्चर्या के बाद फिर संसार की ओर अंदर विकार पैदा हुआ, संसार की ओर गए, माधानता की पचास कन्याओं के साथ विवाह किया। और उसके बाद अयाति ऋषि का भी हमने प्रमाण देखा कि अपनी युवावस्था से लेकर पुत्र की युवावस्था तक ये विषय वासनाओं का भोग किया, लेकिन उसी से कोई तृप्त अभी तक हुए नहीं है। ऐसे उल्टे अंदर हमारे अंदर और विकार वासना बढ़ती जाती है सुंदर साजी। जितनी हम तृप्त करते जाएंगे, जितना हम भोगते जाएंगे संसार का सुख को, इतनी अंदर से वासनाएं और बढ़ती जाएंगी, कभी भी तृप्त वाने होने वाली नहीं है। ये वासनाएं, ये इच्छाएं हमको चौरासी लाख योनि के चक्र में भटकाती है। कहाँ? चौरासी लाख योनि के चक्र में सुंदर साजी भटकाती है। तो हम आगे बढ़े। कल वहां भद्र वेश धारण कर कर श्री देवचंद्र जी भुज नगर में हरिदास जी के वहां गए। कहाँ गए? हरिदास जी के वहां गए। हरिदास जी ने पूछा कि तुमने कोई आगे कोई सन्यास या कोई साधु संत या कोई गुरु का मंत्र लिया है? तभी उसने बोला देवचंद्र जी ने कि हाँ, मैंने लिया है एक मंत्र, एक सन्यास जो दत्तात्रेय महर्षि दत्तात्रेय के मत वाले सन्यासी के पास मैंने गुरु मंत्र लिया है। तब हरिदास जी ने क्या बोला सुंदर साथ जी, वहां भी देवचंद्र जी के अंदर रही हुई बुद्धि का हमको दर्शन होगा। उसने यह बोला कि भाई ये तो एक सामान्य व्यक्ति का विचार है, ये तो एक कर्मकांडी जीव का विचार है। उसने यह बोला कि भाई जो आपने मंत्र लिए हैं वो मंत्र को लिखकर, कागज में लिखकर, चिट्ठी में लिखकर, एक रोटी में या कुछ में कुछ में छिपा छिपा कर आप ये सन्यासी को वापस कर दो। तभी देवचंद्र जी ने उत्तर दिया कि ऐसे में क्या है, ये तो एक सामान्य लोगों की विचार धारा है। और आगे भी बोला कि भाई ऐसे करने से कुछ होने वाला नहीं है, जो आपका मंत्र, जो आपका मंत्र ज्यादा बलशाली होगा, ज्यादा शक्तिशाली होगा, तो यह मंत्र स्वतः मेरे अंदर से निकल जाएगा, और जो वो मंत्र बलशाली होगा जो न सन्यासी का दिया हुआ, तो आपका मंत्र अंदर रहेगा नहीं। इतनी बात जब की, तभी उसने क्या बोला, हरिदास जी ने बोला कि अरे देवचंद्र, तुम्हारे विचार तो बहुत श्रेष्ठ है, तुम्हारी बुद्धि भी अलौकिक है, मेरे अंदर तो इतना छोटा सा भी अंश अभी तक आया नहीं है, मैं तो बस ऐसे ही करता रहा हूँ सर, ऐसे सामान्य कर्मकांड, आपके अंदर की बुद्धि तो बहुत महान है। तो सुंदर शाह जी उसको एक मंत्र दिया। मंत्र में क्या दिया, अभी मैं एक बात अंदर की स्पष्ट करूंगी कि जो अभी मंत्र दे रहे हैं हरिदास जी, तो अभी देवचंद्र जी की अवस्था सुनना ध्यान से, देवचंद्र जी की जो अंदर की अवस्था है उसका स्तर है सुंदर शाह जी अभी कहाँ तक पहुंचा, अभी तो वो भागवत की ओर है ना। जब तीसरे दर्शन के बाद श्यामा जी को जब पूर्ण पहचान हो जाएगी, फिर बांके बिहारी, रास बिहारी, युगल स्वरूप राधा कृष्ण, ये, ये मंत्र की कोई जरूरत पड़ेगी नहीं। आप ध्यान से सुनना, अभी जो दे रहे वो आगे की प्रतिक्रिया है, अभी तो खोज की ओर है ने, समझ गए, अभी तो वो खोज की ओर है। तो सुंदर शाह जी, इसलिए मैंने बीच में एक बात रखी कि अभी जो मंत्र देंगे वो क्या देंगे, भजमन श्री वृंदावन कुंज बिहारी नित्य विलास, ये मंत्र दिया। और हरिदास जी ने देवचंद्र जी को बोला कि हे देवचंद्र जी, योग माया ब्रह्मांड में जो केवल ब्रह्म में योग माया, जो ब्रह्मांड में जो रास लीला हुई, कहाँ हुई थी वो? केवल ब्रह्म में हुई थी। वहां जो राधा कृष्ण वाला, अभी तो किसको पहचानते हैं देवचंद्र जी? राधा युगल स्वरूप के रूप में किसको मानते हैं? राधा कृष्ण को मानेंगे ने, क्योंकि राधा यहाँ के तन का नाम है। मैंने त्रिधा लीला में विस्तार से समझाया। राधा किसका नाम है बरसाने में जो वृषभान जी की पुत्री हुई, वो तो यहाँ का नाम है ने। जैसे गर्गाचार्य जी ने कृष्ण जी का नाम यहाँ रखा नक्षत्र राशि के आधार पर, ग्रह के आधार पर, ऐसे राधा कृष्ण युगल स्वरूप का जो मंत्र दिया वो यहाँ का जो नाम है रास रासेश्वरी का, ये यहाँ का नाम है। तो अभी हरिदास जी समझा रहे हैं किसको? देवचंद्र जी को, कि जो योग माया ब्रह्मांड में जो रासेश्वर और रासेश्वरी राधा और कृष्ण युगल स्वरूप के रूप में आप मानो और क्या करो, जो योग माया ब्रह्मांड में नित्य वृंदावन में जो उसने एक रास लीला की थी, वो रास लीला जो दिव्य क्रीड़ा की और कुंज निकुंजों में जो तरह तरह की रामतों की थी, वो रामत करने वाला रास विहारी रासेश्वरी का आप युगल स्वरूप का ध्यान करो। और इतना ही नहीं, अपने हृदय मंदिर में बसाकर उसका ध्यान कैसे करना चाहिए सुंदर साथ जी। आज मैं एक बात और भी रखूंगी, एक एक प्रसंग में गहराई छुपी है सुंदर साथ जी। रोज मैं बताती हूँ कि यह किस्सा में कभी भी बीतक वाला घटनाक्रम नहीं कह रही हूँ, एक एक घटनाक्रम में, एक एक प्रसंग में सुंदर साथ जी गहराई छिपी है। मान लो कि जो उसने मंत्र दिया, तो मैंने मंत्र कल समझा दिया था आपको कि मंत्र किसको कहते हैं, और नाम सुमरण भी आपको बता दिया था। आज मैं अलग रूप से आपको समझाऊंगी कि नाम सुमरण जो दिया उसने अभी दिया ने वृंदावन का पूरा योगेश्वर रास विहारी कृष्ण का, तो ये जो है सुंदर साथ जी मंत्र, तो ये मंत्र का अंदर से ध्यान करना चाहिए। क्या करना चाहिए? हम क्या करते हैं, माला घुमाते हैं ना। माला घुमाने से क्या होगा, मैं रोज एक एक बात लेती हूँ। सुंदर साथ जी माला घुमाने की जो अवस्था है वो एक नर्सरी की अवस्था, एक प्रथम प्रारंभिक अवस्था है। मान लो कि जो बड़े बड़े बुढ़े लोग होते हैं वो बेचारे को ध्यान की जो अवस्था प्राप्त करनी, कैसे ध्यान करना और किस तरीके से करना उसको पता नहीं होता। चलो, तो उसका मन मायावी संसार की ओर, दुनियावी विचारों की ओर ना भटके, इसलिए वो लोग माला करते तो अपना मन एक ही जगह एकाग्र होता। मान लो ऐसे 108 मन के होते हैं ना उसके अंदर, माला के अंदर, तो एक मन के हम घुमाते, एक बार तारतम का जाप करते, दूसरे मन के घुमाते, दूसरी बार तारतम का जाप करते। तो जो प्रारंभिक अवस्था है हमारी वो शुरू शुरू की थी। जब हमने तारतम दीक्षा ली तारतम हमारी मैं बात कर रही हूँ, ये तो है देवचंद्र जी की। तभी हम शुरू शुरू में जब माला की हम ज, माला का हम जप कर रहे थे, ऐसे एक, एक पारा जो एक मन का है वो हम घुमाते थे, फिर हम मंत्र जाप बोलते थे, फिर दूसरा घुमाते थे। सुंदर सा जी ये प्रारंभिक अवस्था है, और तो आगे जाना पड़ेगा ने। समझ गए मेरी बात? नर्सरी से आगे क्या होता है? प्राथमिक स्कूल का ज्ञान होता है ना, उसके आगे क्या होता है? माध्यमिक शाला का होता ना, उसके आगे हायर सेकेंडरी का होता, उसके आगे कॉलेज का होता ना, उसके आगे यूनिवर्सिटी का। तो आगे बढ़ना चाहिए या ना चाहिए? मतलब बालक को एक अपने स्कूल में हम पढ़ाई के लिए भेजते तो बालक को नर्सरी में पाँच साल वहाँ ही रहे, एक ही नर्सरी में हायर लोअर उसमें ही रहे, तो हम पाँच साल के बाद वो स्कूल में हम बच्चों को रखेंगे या निकाल लेंगे उसका सर्टिफिकेट? क्या करेंगे? क्या करेंगे सुंदर साथ जी? हम निकाल लेंगे ना, क्योंकि पांच साल से एक ही नर्सरी में एक ही हायर लोअर में जो भन पढ़ाई कर रहे हैं तो ये अच्छा नहीं है ना। तो ऐसे हम आगे बढ़ाने के लिए बच्चों को भी जो हम प्रयत्न करते, प्रयास करते, तो हमारा भी स्तर, हमारी भी अवस्था और आगे बढ़नी चाहिए सुंदर साथ जी। हाँ, शुरू शुरू में हम ऐसे जो मैंने पहले दिन नहीं, यहाँ दो तीन दिन पहले भी बताया था कि सुंदर साथ जी जहाँ तक अथवा जब तक हम गुणंग इंद्रियों के धरातल पर, चाहे मन हो, चाहे बुद्धि हो, चाहे चित्त हो, चाहे कोई भी धरातल पर हम सुंदर साथ जी वो जो जाप करते रहेंगे, तब तक हम आत्मा के धरातल पर पहुंच नहीं पर पाएंगे। सुंदर साथ जी आत्मा के धरातल पहुंचने के लिए वाणी का आधार बनाना पड़ेगा। बार बार वाणी का चिंतन, बार बार वाणी का मंथन और बार बार वही वही का रटन। और उसके बाद मैं एक दिन बताया था दो तीन दिन पहले कि एक दिन हम यही अवस्था में पहुंच जाएंगे, बुद्धि से आगे जीव और जीव से आगे आत्मा के धरातल पर पहुंच जाएंगे, आपको पता भी नहीं लगेगा। लेकिन हमें, हम जो, आप ध्यान देना, हम जो अभी सेवा पूजा कर रहे हैं सुंदर साथ जी, तो सेवा पूजा किसके आधार पर कर रहे हैं? इंद्रियों के माध्यम से कर रहे हैं ना सुंदर साथ जी। सेवा पूजा इंद्रियों के माध्यम से हम कर रहे हैं, तो इंद्रियों के माध्यम से जब तक हमारी होती रहेगी सेवा पूजा तो हमारा नेत्र भी खुला रहेगा ने, तो हाथ जब जो कार्य कर रहा है तो हमारी बुद्धि को भी पता रहेगा ने, चित्त के अंदर से जो विचार उठ रहा है तो सब हमारा पता रहेगा। हम एकाग्र हो नहीं पाएंगे नहीं। जब जब तक हमारी इंद्रियां काम करती रहेगी तो ये जो सेवा पूजा का काम है वो हम कर्म से, हाथ से कर्म करते हैं, लेकिन वाणी का जो मंथन चिंतन का काम है वो हम बुद्धि से करते हैं। बुद्धि के आगे की जो दोट है, बुद्धि के आगे की जो हमारी जर्नी है, तो सब ज्ञान प्राप्त करने के बाद, सुंदर साथ जी बैठने के बाद, एकाग्र होने के बाद, जो वाणी का हमने स्वाध्याय किया, जो वाणी का हमने चिंतन मनन किया, सुंदर साथ जी वही भाव में डूबना है। क्या करना है? वही भाव में डूबना है। तो यहाँ मैंने अभी बताया कि जो मंत्र दीक्षा दी गई देवचंद्र जी को, तो हरिदास जी ने बताया कि वही युगल स्वरूप रास रासेश्वरी राधा कृष्ण का भी ध्यान करिए। क्या बताया? ध्यान करिए। तो सुंदर साथ जी, जहां तक आप, जब तक आप ध्यान नहीं करोगे, ये शब्द के माध्यम से देखने का प्रयास नहीं करेंगे, तब तक जितने समय तक आप 25 वक्त सीखते रहेंगे, जितने समय तक हजारों बार वाणी पढ़ते रहेंगे, हजारों पारायण पठन कर लेंगे, हजारों बार हम पारायण लिखवा लेंगे पैसे के आधार पर, सुंदर साथ जी हमारी जागनी होने वाली नहीं है। क्योंकि जागनी इससे होगी कि इस वाणी के माध्यम से ये शब्दों के भावों में डूबना पड़ेगा, एकाग्र तो होना ही पड़ेगा। जैसे इंद्रावती सुंदर साथ जी अबसे में जाकर धामधनी के विरह में डूबकर वो भावों में वो डूबी, तभी वाणी का उतरना शुरू हो गया और परम धाम दिखाई देने लगा, रास दिखने लगा और ब्रज भी दिखने लगा। सुंदर साथ जी तो हम भी वही राह पर चले और हम भी ध्यान में डूबे। सिर्फ माला फेर कर, या मान लो कि हमने दावा ले लिया कि हम कंठी भी धारण कर ली, दीक्षा भी ले ली और हम वाणी भी घर में पधरा ली, सेवा पूजा भी कर ले, कर रहे सुंदर साथ जी, ये सब, ये सब नर्सरी की क्लास है, समझ गए? ये प्रारंभिक अवस्था है, उसके आगे तो बढ़ना ही चाहिए। सिर्फ दावा लेने से कि हमने कंठी धारण कर ली है, तो सिर्फ सुंदर साथ जी कंठी धारण करने से कंठी का एक प्रतीक है कि हम इस संप्रदाय में है, समझ गए? कि इस संप्रदाय की एक निशानी है कि हम Nijanand संप्रदाय में है। मान लो कि किसी ने वो लंबे मनके वाली, वो क्या जो उसका होता ना वो लकड़ी का, तो ऐसी पहनी तो हम पह-, पहचान जाते कि वो पुष्टि मार्ग संप्रदाय में है, तुलसी की जो पहनी होती। तो ऐसा मान लो किसी स्वामीनारायण संप्रदाय में है तो उसकी एक ऑरेंज कलर वाली, जो केसरी कलर वाली होती, छोटे छोटे वो मनके वाली, तो ये देखकर भी हम पहचान जाते कि ये किसमें है, स्वामीनारायण संप्रदाय में है। तो ऐसे अलग-अलग मत संप्रदायों की जो एक प्रतीक है, विच जो एक निशानियां है सुंदर साथ जी, ऐसे में आगे जाओ तो हर मत संप्रदाय में कंठी की परंपरा है ही नहीं। देखते हो ना आप, हर मत संप्रदाय में कंठी की परंपरा नहीं है सुंदर साथ जी। देखो आज ब्रह्मा कुमारी में कंठी धारण नहीं करते, दादा भगवान वाले, कंठी ओशो रजनीश वाले, श्री श्री रविशंकर आर्ट ऑफ लिविंग वाले नहीं करते ना, राधा स्वामी वाले, निरंकारी वाले, कोई कंठी धारण, तो ऐसा तो नहीं है कि वो परब्रह्म को प्राप्त नहीं कर पाएंगे, ऐसा तो नहीं है ना। समझ गए मेरी बात? हाँ, हमारी कंठी एक प्रतीक है, ये मैं भी ठुकराती नहीं हूं, मैं कहने का मेरा भाव अलग है कि कंठी से सिर्फ परमात्मा नहीं मिलेगा, राज्य नहीं मिलेगा, अक्षरातीत नहीं मिलेगा। चंदन भी मोट, मैं तो रोज कितना बड़ा चंदन करती हूँ, या चर्चा करने की क्या जरूरत? आप तो एक ही चंदन छोटा सा सुबह को किया होगा, मेरा तो पूरा ही नीलवट पूरा ही चंदन से भरा जाता ने, तो ये दो घंटे बोलने की क्या जरूरत? मैं परमधाम में नहीं पहुंच जाती क्या? आपके सामने दो घंटे ऐसा गला का बोलते बोलते कहां तक बोलती रहूंगी? समझ गए? तिलक या कंठी या वेशभूषा धारण करने से, कोई केसरी पिंक या येलो या कोई कपड़ा धारण करने से परमधाम मिलने वाला नहीं है। ये तो बाह्य वेशभूषा है। क्या है? हाँ, उसके साथ जो हमारा मूल में क्या है? वाणी। मैंने एक दिन बोला था ना कि मूल में हमारी वाणी है। जब तक हम वाणी में नहीं डूबेंगे सुंदर साथ जी और कहे हुए वचन पर हम नहीं चलेंगे तो कुछ मिलने वाला नहीं है। ये तो ऐसा हुआ कि भाई कोई नर्सरी में दाखिल हुआ, एडमिशन ले लिया, फिर उसने दावा ले लिया कि भाई मैं नर्सरी में आ गया, और थोड़े दिन के बाद उसके माता-पिता गए इंजीनियर की जहाँ डिग्री प्राप्त होती है और उसके बाद उसको एक जॉब मिलती है, कोई मैकेनिकल इंजीनियर या जो भी हो, कंप्यूटर इंजीनियर, तो वहाँ गए और उसने बोला कि भाई मेरा सर्टिफिकेट, मेरा बच्चा का सर्टिफिकेट आप दे दो इंजीनियर का। तो वो क्या बोलेंगे, आप मूर्ख तो नहीं होने, आप तो अभी नर्सरी में दाखिल किया आपके बच्चे को और आज आप, आज आप इंजीनियर का सर्टिफिकेट लेने के लिए आ गए क्या? तो हमने क्या किया, चंदन कर लिया, कंठी धारण कर ली और सर्टिफिकेट किसका लेने के लिए चले गए? इंजीनियर का। चलेगा क्या? चलेगा। देंगे कोई सर्टिफिकेट इंजीनियर का, वकील का देंगे? नहीं देंगे ना सुंदर साथ जी। तो ये हमारी शुरू शुरू की प्रारंभिक अवस्था है जो है, जो हमने वेशभूषा धारण कर ली है, और उसके बाद आगे तो बढ़ाना ही पड़ेगा। और आज देखो इतने मत संप्रदाय ध्यान की ओर आगे बढ़ रहे हैं, उसके पास लक्ष्य नहीं है सुंदर साथ जी कि कहाँ का ध्यान करना और किसका ध्यान करना। देखो वो तो निराकार ब्रह्म बोल रहे हैं, तो किसका ध्यान करेंगे? ब्रह्म का आकार ही नहीं है। हमारे पास तो धामधनी का कैसा अलौकिक अनुपम सौंदर्य वाला स्वरूप है। हम तो बस सिर्फ एक वाणी का सागर या श्रृंगार के एक चौपाई ले लो, बस एक ही चौपाई पांचवें नंबर के प्रकरण की ले लो, चलो एक ही चौपाई बोल दे हम। फेर फेर चरण को निरखिए, रूह को यही लागी रट, ये हक कदम हृदय आओ ही तब खुल जाए अंतर पट। सखी रे तेज भरियो आकाश लो, नख जोत निकसी चीर, सागर छेद के आवत ये नेहरे निर्मल का नीर। हमने क्या सुंदर सा जी एक चौपाई बोली, क्या बोली?
एक ही चौपाई में राज्य के नख का नूर, अरे धामधनी ने कितना सरल रास्ता हमारा बना दिया। एक चौपाई में बोला कि सखी रे तेज भरियो आकाश लो। मैं एक चौपाई का सिर्फ भाव बताऊंगी कि सखी रे हे आत्मा, तू क्या देख, ध्यान में क्या देख, तेज भरियो आकाश लो, जो मेरे नखो-, नाखून से, जो मेरे नाखून से नूर निकल रहा है, जो तेज निकल रहा है, जो प्रकाश निकल रहा है, वो कहाँ जा रहा है? धामधनी के नाखून से निकला हुआ। और किसके नाखून? चरण के, कदम के नाखून। तेज भरियो आकाश लो, सिर्फ नाखून का नूर पूरे आकाश में व्याप्त हो रहा है। और इतना नहीं, सागर छेद के आवत नेहरे निर्मल का नीर। एक ऐसे मान लो कि पानी के सागर भरे हैं पूरे, एक सागर में बीच में मान लो सागर का जल आसमानी रंग का है और बीच में एक जल और लाल रंग का या पीले रंग का आसमानी रंग के बीच में जा रहा है, तो अलग पड़ जाएगा या नहीं पड़ जाएगा? बीच वाला जल अलग पड़ जाएगा ना, सफेद रंग का आसमानी के बीच में सफेद रंग का चलो जा रहा है तो अलग पड़ जाएगा ना। तो धाम धनी ने बताया कि मेरे नख का जो नूर आकाश में जो व्याप्त हो रहा है, उसके बीच से आकाश में एक नूर तो व्याप्त हो ही रहा था, लेकिन उस, उसके बीच में जो मेरे नाखून का नूर निकल रहा है, वही नूर की एक रस जो धारा जा रही है, वही नूर को आप देखो। सुंदर साथ जी, धामधनी ने स्वरूप का वर्णन किया, श्रृंगार का वर्णन किया, वस्त्रों का वर्णन किया, आभूषणों का वर्णन किया, एक एक नख से सीख तक एक एक अंगों का वर्णन किया। इतना नहीं, खुले अंग श्रृंगार छवि छाती मंगलाचरण, खुले अंग छाती छवि मंगलाचरण। धामधनी ने बातुनी रूप में, एक मार्फती रूप में सागर को महाश्रृंगार किया। सुंदर साथ जी, हमारे पास तो ध्यान करने के लिए क्या क्या नहीं आया ये पूछो, क्या आया है नहीं, क्या नहीं आया है ये पूछो। कई बार कोई सुंदर साथ पूछ लेते हैं कि दीदी ध्यान करे तो कैसे करे। अरे हमारे पास तो पूर्ण स्वरूप अने कितना सागर श्रृंगार तो पूरा रस से, अनंत रसों से भरा हुआ है। सुंदर साथ जी, एक चौपाई के एक चरण के एक अक्षर एक शब्द में हम डूब-, डूबेंगे ने, हमारी पूरी उम्र बीत जाएगी। धामधनी ने वाणी में बताया इंद्रावती ने कि एक अंग को लग रही तीती रही गलतान, वहां एक अंग में हम डूबेंगे ने, हमारी ऐसी करोड़ों उम्र बीत जाती ने तो भी उसका हम पारावार नहीं पा सकते। सुंदर साथ जी, ऐसे यहाँ मंत्र दिया और उसको बोला देवचंद्र जी को कि उस स्वरूप का आप ध्यान करो।
और देवचंद्र जी सुंदर साथ जी, हम एक एक बातों में गहराई में जाते जाएंगे, जहां जहां हमारा प्रसंग आता जाएगा तो उस बात से हम यही समझना है कि जैसे एक देवचंद्र की जी की अंदर की अवस्था, अंदर का स्तर, स्तर जो योग्यता प्राप्त की थी, तो ये केवल ब्रह्म में रास खेलने वाली रास रासेश्वरी वहां का भी बताया, तो हमारे अंदर जै-, जैसे पहले स्तर होता तो वहां तक हम पहले संत सुंदर साथ जी पहुंचते और उसके बाद हम आगे बढ़ते जाते ने, जैसे देवचंद्र जी आगे बढ़ेंगे तो हम, हम भी आगे बढ़े सुंदर साथ जी। और उसके बाद जब ये मंत्र ले लिया, रोज मंत्र का नित्य जाप करने लगे, रोज मंत्र का नित्य पाठ करने लगे, उसका मनन चिंतन स्वाध्याय ऐसे करने लगे। और ज-, आगे चलते चलते सुंदर साथ जी यात्रा में समय जब जब बीतता गया तो एक दिन हरिदासी सेवा में है और एक घटना और घटी। क्या घटी? एक मंत्र तो दे दिया और यह मंत्र में कितना बल है ये हम आगे जानेंगे। इस मंत्र में देखो, मैं बार बार स्पष्टीकरण इसलिए कर रही हूं कि अभी कहाँ का मंत्र मिला सुंदर साथ जी। ये मंत्र सिर्फ योग माया ब्रह्मांड में केवल ब्रह्म तक का जो रास रासेश्वरी जो अखंड लीला हुई सुंदर साथ जी, वो मंत्र हुआ योग माया ब्रह्मांड का दिया, तो वहां का अभी ध्यान कर रहे हैं। और आगे और एक घटना घटित हुई। एक दिन हरिदासी सेवा में मस्त है अपनी बांके बिहारी और बाल मुकुंद की सेवा कर रहे। सेवा करते करते सुंदर साथ जी कोई एक व्यक्ति को बिच्छू ने दंश दे दिया, बिच्छू ने दंश, बिच्छू ने दंश दे दिया, तो चार जने, चार व्यक्ति उस, उसको पकड़कर ऐसे ही पकड़कर सुंदर साथ जी कहाँ खड़ा कर दिया, सुला दिया। हरिदासी जहाँ सेवा में हाजिर थे वहां मंदिर के सामने, निज मंदिर के सामने आगे की जो स्पेस है वहां सुला दिया। और आने के बाद ऐसे प्रार्थना नम्र निवेदन करने लगे और आजीजी भी करने लगे कि हे हरिदास जी जल्दी से, क्योंकि हरिदास जी के अंदर बिच्छू के मंत्र उतारने का एक सिद्धि थी, एक उसके पास शक्ति बल था, तो वहां आके आजीजी करने लगे। हरिदास जी ने जल्दी से सेवा में से बाहर निकलकर जो बिच्छू के दंश से जो डंसा हुआ व्यक्ति था उसका जो ऊपर विष चढ़ा हुआ था वो विष कैसे उतारा सुंदर साथ जी? वो जाहिरी प्रसंग नहीं है, मैं एक एक प्रसंग में आपको बातों नहीं समझाऊंगी। सुंदर साथ जी ऐसे उतारा, ये हम जो जाहिर में समझेंगे तो, तो और बेचारे आत्माएं आई है और जीव आए हैं, तो उसको कैसा लगेगा कि ऐसे मंत्र की सिद्धियां भी उसमें आती है क्या, ऐसे भी है क्या? ऐसी सिद्धियों में या मंत्र की कोई जाप की शक्ति में या बल में पड़ना, ऐसी कोई चमत्कारिक लीला नहीं है। सुंदर साथ जी, हरिदास जी ने इस मंत्र को कैसे पढ़कर अंदर से, कैसे अंदर से शक्ति का बल कर कर कैसे उतारा सुंदर साथ जी, तो अपनी मूछों पर, पहले हम एक जाहिरी बात ले ले कि अपनी मूछों पर एक बार हाथ घुमाया और तभी वो जो व्यक्ति को एक, एकदम अंदर से जो विष चढ़ा हुआ था तो थोड़ा सा हल्का हो गया, उसके अंदर थोड़ा कुछ चेतन आया, थोड़ा हिलने लगा, क्योंकि बेहोश हो गया था ना, बिच्छू के डंस से बेहोश हो गया था। फिर दोबारा उसने मुझ पर हाथ घुमाया तो फिर थोड़, और थोड़ी और चेतनता आ गई। फिर तीसरी बार जब मूछों पर हाथ घुमाया तो और खड़ा होकर बैठ गया, उसके अंदर पूरी चेतनता आ गई जो बेहोश पड़ा हुआ था। तो उसके घर के लोगों ने, उसके घर के लोग जो साथ में जो व्यक्ति आए थे चार जने पकड़ के, तो उस घर के लोगों ने उसको धन्यवाद दिया और उसको उसका शुक्राना मनाया, शुक्रिया अदा किया, क्योंकि धन्य है तुमको हरिदास जी, जो आज आपके पास जो समय नहीं होता और जो आपके पास ये मंत्र की शक्ति नहीं होती तो आज हमारा व्यक्ति बचा, हमारे व्यक्ति को हम बचा नहीं पाते और मर जाता। तो धन्य है तुमको हरिदास जी, ऐसे कहकर उसको उसका एक आभार माना सुंदर साथ जी। उस बात पर हम ऐसे गहराई में समझे कि बातूनी रूप में धामधनी ने हमको कितनी बार इस मायावी खेल में भेजा, क्या कहूँ उसके बारे में। पहली बार ब्रज में आए ने, दूसरी बार ये तीसरा ब्रह्मांड है या नहीं? तीसरा है ने। जो तीसरी बार हमारे अंदर यह विष नहीं उतरेगा, पहला ब्रह्मांड ब्रज का, दूसरा रास का, तो वो जो जाहिरी व्यक्ति आए थे उसके अंदर तो विष, जो विष चढ़ा हुआ था वो तो उतर गया। सुंदर साथ जी, हमारे अंदर आज कई सालों से कितने जन्मों के, जन्मों जन्मों के जो चित्त के अंदर, संस्कारों के अंदर जो विष चढ़ा हुआ है सुंदर साथ जी, तो ब्रज में धामधनी ने हमको कई लीलाएं ऐसी प्रेममय माधुर्यमय लीला करके हमारे अंदर जो एक विष चढ़ा हुआ था वो उतारा और रास में गए, वहां भी हमारे अंदर अहंकार आया ने, धनी अंतर ध्यान हो गए।
फिर अनुकरण लीला, फिर बांसुरी बजाई, फिर प्रकट हुए, तो तभी फिर थोड़ा विष उतरा। तो व्रज लीला कैसी रही हमारी? पूरी नींद की थी ने। तो पूरी नींद किसको कहते हैं सुंदर साथ जी? अज्ञानतामय रात्रि को कहते हैं ने, अज्ञानतामय रात्रि। तो हमको क्या सुधी थी वहां तभी? नहीं धनी की, नहीं घर की, है, नहीं हमारे निज की कोई सुधि नहीं थी। तो वहां भी हम पूरी अज्ञानतामय रात्रि में रहे। रास में गए तो आधी नींद और आधी आधा उजाला हुआ ने, आधी रात और आधा उजाला हुआ, अर्ध जागृत और आधी नींद सुंदर साथ जी। तो रास में धनी ने यह किया। और जागणी ब्रह्मांड में आने के बाद धामधनी ने क्या किया? पूरा जागृत किया ने, वाणी भी लाए, Satguru धनी श्री देवचंद्र जी आए। हमने चौथे दिन की लीला देखी ना, अभी भी ये लीला में हम है, वो उसकी खोज के बाद आगे की लीला में है। तो उसने कितने प्रयास किए हमारे लिए सुंदर साथ जी। अभी लीला में जो है ना Satguru धनी श्री देवचंद्र जी की हम लीला में आगे बढ़ रहे हैं सुंदर साथ जी। तो धनी श्री देवचंद्र जी आगे हमको कितनी बातों से समझाएंगे, लेकिन हमारा अंदर का विष उतरा नहीं। और आगे हम जाए सुंदर साथ जी तो पांचवें दिन में आज 400 साल पहले वाणी भी आ गई, लेकिन हमारे ऊपर जो माया का विष चढ़ा है सुंदर साथ जी, ये अभी तक उतरा नहीं है। तो जैसे देवचंद्र जी को बोला, जब वो लोग चले गए तो देवचंद्र जी को बोला कि हरिदास जी ने, कि हरिदास जी देवचंद्र जी को कहते हैं कि देवचंद्र यह मंत्र भी आप ले लो। देखो जो एक घड़ी की फुर्सत नहीं होती, एक घड़ी साढ़ा बाईस मिनट, तो जो एक घड़ी की फुर्सत नहीं होती तो ये व्यक्ति जीवित तो नहीं रह सकता। तो आप ये मंत्र को भी ले लो, जब मैं नहीं होता और आपके जीवन में भी काम आएगा। तब देवचंद्र जी ने क्या जवाब दिया पता है? देवचंद्र जी ने बोला कि जो तुमने मेरे को पहले वाला मंत्र दिया है, भजमन श्री वृंदावन कुंज बिहारी नित्य विलास, जो पहले वाला मंत्र तुमने मेरे को दिया है वो मंत्र लाखों बिच्छू के जो काटने के बाद अंदर एक विष चढ़ता है, वो विष कैसे उतर जाता है? तो कि जीव एक जन्म के बाद फिर जीवन जीता है, फिर वो मरता है, फिर दोबारा दूसरे गर्भ में जाता है, फिर पूरा अपनी जीवन जीता है, फिर मरता है। ऐसे लाखों बार Shri Prannath जी ने बताया ने कि अनेक बार तड़फड़ी मा अनेक बार तरफड़ी मारी दुख देखी आव्या आवार। सुंदर साथ जी, कितनी बार हम तड़प के मर के, जन्म के मर के कितनी बार दुख देखा, देखा ने, तो कितनी बार विष चढ़ा। देवचंद्र जी यहाँ बता रहे हैं कि अनेक बार जन्मना मरना, जन्मना मरना, तो लाखों बिच्छू के जो डंस लगते ने, एक बार जीव जन्म गर्भ में जन्म लेता ने सुंदर साथ जी, तो जो जिसको बिच्छू का डंस, जिसको सुंदर साथ जी बिच्छू ने काटा होगा, उसको पता होगा कि बिच्छू का कितना विष होता है। एक बार जो यहाँ काटा होता ने तो पूरे बॉडी में उसका अंदर दर्द रहता ने। जैसे आज मान लो इस घंटे चार बजे के काटा हो तो कल चार बजे तक उसका अंदर डंस का विष और अंदर का दुख रहता सुंदर साथ जी। तो ऐसे एक बिच्छू के डंस नहीं, जीव जब जन्मता मरता तो चौरासी लाख योनि की बार जन्मना मरना, जन्मना मरना। ऐसे Prannath जी ने कीर्तन ग्रंथ में एक सौ छह नंबर के प्रकरण में भी बताया है कि इन विध नरक से छूटिए और उपाय कोई नहीं, भजन बिना सब नरक है, पची परची मरिए निस्दिन ग्रहिए श्री जुगल स्वरूप के चरण, निर्मल होना याही सो और धाम वर्णन। धामधनी ने बताया कि जो तुम्हारे अंतस्करण और तुम्हारे अंदर का जो आत्मा को, अंदर के जीव के अंतस्करण को जो निर्मल करना है तो बार बार क्या करना चाहिए? निस्दिन ग्रहिए प्रेम सो श्री जुगल स्वरूप के चरण। मैंने अभी बताया ने किसका चरण ग्रहण करना चाहिए? जुगल स्वरूप का। और धाम वर्णन मैंने कल बताया था ने कि धाम की लीला में बार बार डूबना कि पुखराज क्या है, पुखराज का दो घाटी क्या है, पुखराज की हजार भोम की चांदनी क्या है, और एक हजार भोम गई तो दो हजार भोम गई ने, तो ये क्या है, और आकाशी चांदनी क्या है, और उसके सीढ़ियों से जो बड़े बड़े हाथी की जो जमाते सिरदार ऐसे जाके कैसी लीला करते हैं। तो सुंदर साथ जी वही लीला में डूबना चाहिए ने, जो पांच पेड़ के ऊपर पूरी पुखराज की जो शोभा आई है और पीले रंग में एक नंग में जो पुखराज बना है सुंदर साथ जी, किसकी ओर बना है? रंगमहल की नॉर्थ उत्तर की ओर। सुंदर साथ जी बहुत अनुपम अलौकिक शोभा बनी है, तो वही शोभा में डूबना। कहाँ डूबना? धामधनी ने बताया कि और धाम वर्णन। तो ऐसे सुंदर साथ जी और हमें आगे बढ़े तो जो बिच्छू का डंस की बात बताई कि इन विध नरक से छुटिए, ऐसे धामधनी ने कीर्तन ग्रंथ में और भी आगे बताया कि जब गर्भ में, जब गर्भ में बच्चे जब अंदर पैदा होना शुरू हो जाता है, सुंदर सा अंदर का जब उसका विकास शुरू होने जाता है, तो उसने बताया कि नौ माह के बाद वो बच्चे ऐसे उल्टे अंदर लटकते हैं। तो नौ मास के अंदर बीच के जो समय रहते हैं गर्भ के अंदर का, तो सुंदर सा जी तभी उस टाइम पे भी अंदर जो एक मांस, एक पीप या रक्त, जो तीनों चीज होती ना अंदर की, पीप, मांस और रक्त, तीनों चीजों के बीच में जो बच्चे अंदर से विकास डेवलप होता है, तो सुंदर सा जी वहां कोई वैतरणी नदी कोई और है क्या, जो गाय के बछड़े के पूंछ पर हम पानी गिराते हैं ना, तो वैतरणी नदी कोई और है क्या? यह वैतरणी नदी है। क्या है? यह वैतरणी नदी है। गाय के बछड़े के पूंछ में जो हम पानी गिराते और जो क्रिया करते ना कोई व्यक्ति के पीछे बारहवीं या तेरहवीं या सातवीं या नौवें दिन में, तो वैतरणी नदी भागवत में भी शुकदेव मुनि ने बताया। और नरक के कुंडों का, चौरासी नरक के कुंडों में अट्ठाईस नरक के कुंडों का वर्णन किया, वो छप्पन तो कर ही नहीं पाए, परीक्षित सुन नहीं पाए। परीक्षित ने बोला कि बस मैं सुन नहीं पा रहा हूं। तब सुखदेव मुनि ने बोला कि परीक्षित आप सुन नहीं पा रहे हो तो जीव भोगेगा कैसे? समझ गया? तो जीव भोगेंगे कैसे जो सुन नहीं पा रहे हो आप अपने कानों से, तो ये तो भोगना है। तो ये नरक कोई नीचे वाला बताया है ना, पाताल में गर्भोदक सागर के दक्षिण दिशा में, यह नरक की बात नहीं है। नरक हर योनि के माता के गर्भ को नरक कहा गया। क्या? हर योनि के माता के गर्भ को नरक कहा गया है। चाहे कीट पतंग की योनि हो, चाहे पशु की योनि हो, चाहे प्राणी की योनि हो, चाहे मनुष्य की योनि हो, तो यह योनियों से छुटकारा मिल सुंदर साजी लेने का एक ही उपाय है। इस योनि से छुटकारा पाने के लिए एक ही उपाय हमारे पास, बस हमारे जीव को मुक्ति का स्थान इस शरीर में रहते रहते, इस संसार में रहते रहते, बस एक ही काम करने के लिए हम इस संसार में आए हैं। यहाँ सिर्फ इस संसार में शादी विवाह करके गृहस्थी व्यवहार पालने के लिए सिर्फ आए नहीं है सुंदर साथ जी। इस भवसागर को पार उतरने के, क्योंकि ऐसे तो पशु पक्षी कीट पतंग भी अपने बच्चों का पालन पोषण करते हैं, हम भी करते हैं, तो उसमें और हम में क्या डिफरेंस, क्या तफावत, कोई अंतर रहता ही नहीं। तो सुंदर साथ जी और आगे मैं विष का समझाऊं, क्योंकि देवचंद्र जी ने बहुत बड़ी बात रख ली है, छोटी बात नहीं है वो, कि लाखों बिच्छू के दंश से बचने वाला आपने मंत्र दे दिया है अखंड मुक्ति का, अखंड गौलोक की जो मुक्ति, जीव की मुक्ति का मंत्र देने के बाद जो देवचंद्र जी इतनी गहरी बात बीतक के आधार पर रख रहे हैं, तो सुंदर साथ जी हमने तो क्या प्राप्त किया, क्या प्राप्त किया? શેઠે તમને સારી સનંદે સોંપ્યું છે ધન સાર। क्या बताया? શેઠે તમને સારી સનંદે સોંપ્યું છે ધન સાર, અનેક ઝવેર જતન કરી તમે લાવ્યા છો આણીવાર। अरे सेठ कौन? अक्षरातीत प्राण पूर्ण ब्रह्म परमात्मा। उसने हमको क्या दिया? ये धन दिया, अखंड धन दिया। ये धन प्राप्त करके क्या करना है? अनेक जवेर जतन करी। तुम सोचिए सुंदर साजी, और आत्मा भी सोचिए कि कलयुग धन्य क्यों कहा गया, कलयुग धन्य क्यों कहा गया? ये वाणी सतयुग में नहीं थी, ये वाणी त्रेता में नहीं थी, ये वाणी द्वापर में नहीं थी। अरे अट्ठाईस में द्वापर तक भी वाणी नहीं थी, अट्ठाईस में कलयुग में ये वाणी आई है सुंदर सा जी। इसलिए मैं आज दस दिन से वाणी की महत्ता बार बार क्यों कह रही हूँ? क्या बीतक पूरे करने की मेरी इच्छा नहीं है क्या? एक ही धनी का उद्देश्य है बस कि बस आत्माएं समझ ले कि हम बार बार भागवत की गाथा गा रहे हैं, बार बार भागवत को आज हमारे समाज में हो रहा है जो प्रचार प्रसार। सुंदर साथ जी, ये वाणी से मुक्ति मिलेगी। किससे मुक्ति मिलेगी? ये वाणी से मुक्ति मिलेगी। धाम धनी ने अंतिम में बताया कि हे सुंदर साथ जी, ये वाणी में कसनी करीने ली, लीधी से लिया है मैंने, ऐसे बताया ने, ये कसनी कर लिया मैं धन देते मेरा जीव सकू छे। वाणी में क्या बताया धामधनी ने? ये कसनी कर मैंने धन लिया है, ये देते मेरा जीव सकू छे, ये वाणी मेरे हृदय में बसे। इंद्रावती बोलती है कि वाणी मैं आपको नहीं कह सकती हूँ, ये क्यों कर जिन जानो मन धनी जी लियाए धाम से वचन, सो मैं कहती हूँ कर प्रकट कर, सो तुम लीजो चित दिल धर। ये वाणी कैसी है और कहाँ से आई है, ये संसार के जीवों को पता नहीं है, आपको तो जाहिर करनी है वाणी। छठे दिन में हमको उत्तरदायित्व दिया है सुंदर साथ जी कि इस वाणी के लिए मैं जब वाणी उतरेगी ना तभी मैं ज्यादा महत्व बताऊंगी कि वाणी क्यों आई है, किस लिए आई है और आज हम किसको, किस धर्म ग्रंथ को संसार में जाहिर कर रहे हैं, ये वाणी के लिए कौन कौन तड़प रहे थे सुंदर साथ जी। तो हम आगे बढ़े। धामधनी ने बताया कि अनेक ઝવેર જતન કરી તમે લાવ્યા છો આણી।
अरे आप बैठे बैठे इतना तो सोच लो कि तुमने कितने जन्मों में ये जवेर किया होगा, कैसे जतन किया होगा। जतन जवेर क्या, उसका मतलब क्या मैं समझाऊं आपको। क्या आप मान लो कि कीट पतंगी योनि से, पशु की योनि से, ऐसे मांसाहारी प्राणियों की, शाकाहारी प्राणियों की योनि से, उसके बाद आप मनुष्य योनि में आए। मैं समझाती हूँ आपको, मनुष्य योनि में आप उस स्थिति में सीधे नहीं आए हो, समझ गए? पहले आप ऐसे व्यभिचारी, लुटफाट, चोरी, ऐसे कई कर्मों आपने किए होंगे। ऐसे करते करते आपकी और अवस्था बनी होगी, ऐसे करते करते आप रोगी बने होगे, मैं और आप सुंदर सा जी ऐसे गरीब बने होगे, कई बार फुटपाथ पर गए होगे, सुंदर सा जी फकीर भी हम बने होंगे, कई बार राजा भी बने होंगे, रंक भी बने होंगे। और राजा ऐसे नहीं, मनुष्य में भी और आगे अवस्था बहुत बताई सुंदर सा जी कि आज आप यहाँ बैठे हो ने, उसके पहले आप धनवान भी थे, उसके बाद आप एक मिडिल क्लास के भी थे, उसके बाद आप एक गरीब भी हो। तो ऐसे ऐसे कई अवस्था में, और उसके बाद आप योगी की अवस्था में आए। किस अवस्था में आए? योगी की किस स्तर की अवस्था आपने प्राप्त की होगी? तो आपके पूर्व जन्म के आप कर्म देख लो कि अनेक जवेर जतन करी। समझ गए मेरी बात? आधे चरण में तो धामधनी ने कितनी गहराई वाली बात रख ली कि कितने जीवन में, कितने जन्म में आपने अंदर जतन किया, कितना स्तर प्राप्त किया होगा। और आज मनुष्य योनि में आने के बाद आज इस स्तर में आप एक स्वर्ग में हो। क्या स्वर्ग ऊपर है? स्वर्ग ऊपर है क्या? जहां इंद्र आदि देवी देवता रहते हैं, जहां नृत्यांगना अप्सराएं नृत्य करती है, वो स्वर्ग नहीं है। जो तुम रह रहे हो ने, वो स्वर्ग है। धामधनी ने शास्त्रों में बताया, तीन प्रकार का स्वर्ग बताया है, सूक्ष्म स्वर्ग, ऐतिहासिक स्वर्ग। सुंदर सा जी तीन स्वर्ग की जो बात की है तो उसमें बताया कि योगी की अवस्था में एक दिन योग की बात आपको की थी कि संप्रज्ञात समाधि और असंप्रज्ञात समाधि। संप्रज्ञात समाधि की जो आगे वाली अवस्था चार है, और असंप्रज्ञात समाधि को बोलते हैं निर्बीज समाधि। क्या बोलते हैं? निर्बीज समाधि। उसमें तन्मात्राएं नहीं रहती। और संप्रज्ञात समाधि में तुम्हारे अंदर की जो रूप, रस, स्पर्श, गंध और शब्द वाली तन्मात्राएं हैं, इंद्रियों वाली, वो रहती है। और सूक्ष्म में अंतरिक्ष में विचरण करके वो सुख का उपभोग किया जाता है। तो वो जो अवस्था है वो स्वर्ग है। समझ गए मेरी बात? स्वर्ग कोई स्थान विशेष नहीं है।
ये अवस्था विशेष है। मान लो कि आप आज धनवान कुटुंब के घर में हो, परिवार में हो, तो आप एक स्वर्ग के इंद्र हो। ऊपर नहीं है कोई इंद्र के, वहां कोई राजा नहीं है। समझ गए मेरी बात? और वैकुंठ के विष्णु भगवान के जो अवतार यहाँ आए, जिस जिस अवतार ने जैसी जैसी लीला की, तो उस अवतार से परे तो आप सब हो। बोलो श्री, समझ गए मेरी बात? धामधनी ने बताया कि अवतारों ने इत किया किया, नहीं दई बक्का की सूद, और आए अपनी जाहिर करी सब सुध। सुंदर साथ जी, अवतार तो वैकुंठ तक पहुंचे, तो वैकुंठ तक कौन पहुंचे? तो मैंने तभी बताया था कि जो संप्रज्ञात समाधि की पिछली वाली जो अवस्था है, आनंदगानुगत समाधि और अस्मिता अनुगत समाधि, वो दो अवस्था में वैकुंठ तक का सुख मिलता है। तो आपका जीव दूसरी योनि में भोग नहीं भोगता, कोई योनि में नहीं जाता ऐसे तन धारण कर कर, और सूक्ष्म में तन्मात्राओं के बाद, तन्मात्रा के साथ नहीं, उसके बाद सुंदर साथ जी तन्मात्रा का सुख नारायण तक रहता है, और उसके बाद ये तन्मात्राओं के अंदर माइनस कर देते हैं, और उसके बाद वो जो सुख भोगता है वो क्या है? निर्बीज समाधि का सुख है। तो ए विष्णु भगवान जो वैकुंठ के हैं सुंदर साथ जी, वो भी उस सुख की अवस्था पर नहीं पहुंच पाए। तो आप तो कहां से आए हो? कहां से आए हो? बेहद से भी परे दिव्य परम धाम से आए हो। तो धाम धनी ने कैसा ज्ञान दिया? अनेक जवेर जतन करी तुम लाव्या छो आनी वार, कितने जन्मों के जतन कर करके इस बार तुम लाए हो और फिर कर्मकांड में घुस जाते हो। समझ गए मेरी बात? तो वो बेचारे मूर्ति या कोई फोटोज या तस्वीर थोड़ी बोलेगी कि मेरी सेवा मत करो, मेरी पूजा मत करो, उसमें चेतन नहीं है सुंदर साथ जी। तो हम आगे बढ़े। सांख्य दर्शन में, सांख्य दर्शन में कपिल मुनि ने बताया है सुंदर साथ जी कि बिच्छू का डंस, बिच्छू का डंस जितनी जगह में काटा है बिच्छू ने या सांप ने, सांप ने काटा जितने एरिया में, वो इतने भाग को निकाल कर कपिल मुनि सांख्य दर्शन में बता रहे हैं कि इतने भाग को काट कर निकालने के बाद वो बिच्छू का जो अंदर विष चढ़ा हुआ है व्यक्ति को, जब तक काटने के बाद, जब तक काटते नहीं तब तक ये विष कम नहीं होता। कहाँ तक? तब तक ये विष कम नहीं होता। ऐसे मनुष्य जीवन में जो हम आए हैं, ये मनुष्य योनि में हम आए हैं। कपिल मुनि ने सांख्य दर्शन में बताया कि जब तक हम संसार के पूरी मोह माया या सांसारिक जितने भी हमारे अंदर अहम, प्रतिष्ठा, मान, लोकेशना, वितेषणा और दारेषणा। क्या बताया? लोकेशना, वितेषणा और दारेषणा। लोकेशना का मतलब संसार के अंदर हमको मान प्रतिष्ठा चाहिए ना, कोई मान प्रतिष्ठा दे तो हम राज्य को भी भूल जाते ने, भूल जाते ने सुंदर साथ जी, हमारे अंदर अहम पैदा हो जाता। फिर बताया दारेषणा। दारेषणा का मतलब कि सगे संबंधियों का मोह, हमारे अंदर जितने परिवार सगे संबंधियों का जो मोह है, इतना हमारा राज्य के प्रति हमारा लगाव, इसके प्रति हमारा प्रेम, इसके प्रति हमारा जो अंदर का होना चाहिए, आत्म का जो अंदर का उसके साथ संबंध, ये हमारा बना नहीं है। और वितेषणा, तीसरा क्या बताया? लोकेशना, दारेषणा और वितेषणा। वितेषणा धन संपत्ति, धन संपत्ति के प्रति हमारा कितना मोह है सुंदर साथ जी। आज हम किसके पीछे लगे हैं, किसके पीछे लगे हैं सुंदर साथ जी? धन संपत्ति को एकत्रित करने के लिए ने। कल मैंने बताया था अलग मोड़ से, आज मैं अलग मोड़ से बताऊं कि उदयपुर का राजमहल का मैंने कल बात ली थी कि देखो आज चामा चिड़िया का घोंसला बन गया वहां, पशु पक्षियों के घोंसले बन गए वहां, कोई नहीं है। ऐसे हम आज कई धन संपत्ति एकत्रित कर रहे हैं सुंदर साथ जी, लेकिन एक दिन ये शरीर और संसार को छोड़कर जाना है। हमारे साथ यहाँ संसार की कोई चीज आने वाली नहीं है। हमारे ऊपर ओढ़ाया हुआ दो मीटर का कपड़ा भी शमशान में पास में रख देंगे, हमारे साथ कोई चीज आने वाली नहीं है। लेकिन हमारा जो पागलपन है, हमारा जो मोह है, हमारी जो आसक्ति है, हमारा जो लगाव है संसार के प्रति सुंदर साथ जी, वो मोड़कर धनी के प्रति करना चाहिए। ये कपिल मुनि ने सांख्य दर्शन में बताया कि जब तक हम, हम संसार के प्रति का जो हमारा मोह पूर्णपणे निवृत्त नहीं होगे संसार के प्रति, तब तक हम धनी की प्राप्ति नहीं कर पाएंगे। ऐसे धाम धनी ने प्रकाश हिंदुस्तानी में, प्रकाश हिंदुस्तानी ने तीसवें नंबर के प्रकरण में बताया कि सुई सुई ने सूता का करो जी, ये अगिन जहर जिमी माहे जी, इन भोम में कोई न उगरिया, तुम्हें सुता ये ठिकाने जी। क्या बताया? विष की बात है या नहीं? मैं कितनी बात छोड़ू और कितनी लूं, सिर्फ किसकी बात चल रही है, आगे तो बढ़ ही नहीं पा रहे। क्या करें?
विष की बात बताई कि सुई सुई ने सुता का करो जी। हे प्राणाधार आत्माएं, हे सुंदर साजी, जिस ठिकाने, जिस स्थान पर, ठिकाना मतलब जिस स्थान पर आप आए हो ने, ये भूमि कैसी है? विष रूप है। ये स्थान विष रूप है। कैसे विष रूप है? धामधनी ने आगे बताया कि आप खा रहे हो वो भी विष रूप है, आप पी रहे हो वो भी विष रूप है, आप जिस बिस्तर पर सो रहे हो वो गद्दे भी विष रूप है, आप जिस तकिए पर लेटे हो वो भी विष रूप है, आपका जो भी खाना पीना सोना सब विष रूप है। तब आपको ऐसा लगेगा कि ज्योत्सना में ये तो मीठा लग रहा है, ये कोई विष रूप तो नहीं, ये तो बहुत अच्छा है, यहाँ तो बहुत मजा आ रहा है, बहुत सुख मिल रहा है, बहुत आनंद आ रहा है। कितने लोगों को यहाँ आनंद आ रहा है? मेरे को हाथ अंगुली ऊंची कर कर दिखा दीजिए, यहाँ मजा आ रहा है क्या? अरे कितने लोगों को यहाँ मजा आ रहा है? अरे चर्चा में नहीं कह रही हूं मैं, इसलिए मैं बार बार कह रही हूं कि सुनिए आप पहले मेरी बात को। अरे इस संसार की बात कह रही हूं कि संसार में कितने लोगों को मजा आ रहा है? बहुत लोगों का आ रहा है, मेरे को पता है सब बातों का, आप मेरे साथ छल मत कीजिए, मेरे को पता है आपको बहुत ठीक लग रहा है, अच्छा लग रहा है, इसलिए तो जाने का नाम ही नहीं ले रहे हो आप। थक गए क्या? नहीं थके हो, इस खेल से नहीं थके हो, मेरे को पता है। जब थक जाएंगे तभी, जैसे मैंने एक दिन बताया था रामकृष्ण परमहंस को और, अ, स्वामी विवेकानंद को लेकर गए नदी के किनारे, मैं एक दिन बताया था ये दृष्टांत। हम नहीं थके, बहुत गुरु परिवार में ऐसे बच्चों में इतनी मस्ती में हम घूम रहे हैं। सुंदर साथ जी, धामधनी ने बताया कि जिस संसार में आप रह रहे हो, आपका एक एक चरण कमल जहां जहां पड़ रहा है, नीचे बिच्छू के डंस से, आप मानोगे क्या? पीछे वाले मान रहे हो? आपका चरण कमल जहां जहां पड़ रहा है नीचे, वहां एक एक चरण कमल के नीचे बिच्छू का डंस है। नहीं मानोगे, नहीं मानोगे, कोई बात नहीं।
सुंदर साथ जी, ये संसार की जो पूरी भूमि है, जो ये पृथ्वी बनी है, ये पूरी विश्व रूप इसलिए कही गई कि नीचे से लेकर हद से लेकर टुकमा नारायण तक, मतलब नारायण तक पूरा विष से भरा हुआ है। चरण से लेकर चरण से लेकर सिर तक, पाताल से लेकर हद नारायण तक पूरा विष से भरा हुआ है ब्रह्मांड। इसमें किसी ने छोड़ा नहीं है, ये माया ने किसी ने छोड़ा, सुखदेव ने, सनकादिक ने, किसी ने, ब्रह्मा विष्णु महेश, इस ऊपर में क्या किसका नाम लहू, धामधनी ने बताया ने, पूरी विश्व रूप ये माया है। और धामधनी ने आगे बताया कि हे सुंदर साथ जी, जैसे वनों में एक अग्नि लगती है, तीन प्रकार की अग्नि होती है, दावा अग्नि, बड़वा अग्नि और जठा अग्नि। तीन प्रकार की अग्नि होती है, दावा अग्नि, बड़वा अग्नि और जठा अग्नि। दावा अग्नि जंगल में लगती है, वनों में लगती है, बड़वा अग्नि सागरों में, समुद्र में लगती है, और जठरा अग्नि हमारे अंदर जठर में हम जब खुराक खाते हैं तो ये पाचन किससे होता है? जठर में जो आंत होता है ना, बाईस फीट का जो आंत होता है, उसके अंदर हमारा पाचन होता है, जो खुराक जाती है, आप खाते हो ना रोटी सब्जी जो भी खाते हो, अनेक प्रकार की मेवा मिठाई वानगिया, तो उसका पाचन होता है सुंदर सा जी, उसको बोलते हैं जठरा अग्नि। तो मैं कह रही हूं कि जो जंगल में जो अग्नि, वनों में अग्नि लगती है, एक पेड़ में अग्नि लगती है, तो वो अग्नि बढ़कर कहां तक पहुंचती है? पूरे जंगल में आग लग जाती है। धामधनी ने जंगल का तो माध्यम बनाया, किसको कह रहे हैं? अपन को कह रहे हैं, आपन को, सब हम सबको कह रहे हैं कि सुंदर साथ जी, तुम्हारे और मेरे अंदर, हम सबके अंदर विकारों और वासनाओं की जो अग्नि लगी है, किसकी अग्नि? इच्छा रूपी अग्नि। तुम्हारे और सबके अंदर विकारों वासनाओं की जो इच्छा रूपी अग्नि, अग्नि को क्या बोला? इच्छा बोला धामधनी ने वाणी में। इच्छा रूपी जो अग्नि लगी है ये पूरी हमारे शरीर में फैल जाती है और बार बार तृष्णा उत्पन्न कराती है, बार बार वासना उत्पन्न कराती है, बार बार इच्छा उत्पन्न कराती है। ये इच्छा रूपी अग्नि कभी भी शांत नहीं होती, कभी भी बुझती नहीं। आज एक गाड़ी खरीद ली, कल पड़ोसी को देखकर कल ऐसा लगेगा कि हमारे घर में आज ओडी है तो कल मर्सिडीज। बोलिए श्री।
आज एक बंगले है तो कल दूसरी कोठी भी बन जाए, आज एक बिजनेस है तो कल दूसरा भी बिजनेस वहां हम नया शुरू कर दे। तो एक इच्छा पूरी, चलो रख दो, ये तो हम अलग अलग रूपों में बात आज बहनों को ले, बहनों को आज दो साड़ी खरीद ली, कल ऐसी इच्छा होगी, बाजार में जाएंगे तो ऐसी इच्छा होगी। मैं सामान्य बात नहीं कर रही हूँ सुंदर सा जी, बहुत गहरी बात है ये। एक चीज की हम इच्छा पूरी करते ने, मान लो आज आप अच्छा पकवान खा के आए, क्या कल आप मीठा पकवान और नहीं खाएंगे? खाएंगे ने, खाएंगे ने सुंदर साथ जी। तो हमारी इच्छा कभी भी तृप्त होती नहीं है और बढ़ती जाती है। तो धामधनी ने वाणी में बताया कि हवे पेला मोह जलनी कहु बात, तेता दुख रूपी दिन रात, दावा नल बले कई भात, तेनी केटली कहू। सुंदर साजी, मोह जल की कितनी बातें कहूँ और कितनी रखूं। संसार में जंगल में तो एक बार आग लगती, एक बार ये जंगल भस्म होके जल जाता। आपके अंदर तो बिना चिंगारी लगाए, बिना माचिस, बिना तिली, बिना माचिस, बिना चिंगारी लगाए अष्ट पहर दिन चौसठ घड़ी ऐसी अग्नि जलती रहती है कि आज मेरे दियर के यहाँ ये क्यों हो गया और मेरे घर में मेरी जेठानी ऐसा क्यों कर रही और मेरे घर में मेरे भाई के यहाँ इतना सुख और इतना अच्छा क्यों और मेरे घर में। समझ में आया? हम अंदर अंदर बिना जलाए हम जलने लगे ने, किसी ने जलाया, हम क्या करते। आज भाई भाई एक खेत के एक पूरे होते ना, वो थोड़ी जगह के लिए मर जाते। देखो क्या है ये सब, क्या कोई देवचंद्र जी के मंत्र वाली बात है, बिच्छू वाली बात है क्या, किसकी बात है ये? हमारी बात है सुंदर सा जी। एक घंटे ले लिया उसने। क्या बात की धामधनी ने कि किसी की जो ईर्ष्या, घृणा, द्वेष, राग आज हम करते रहते ना, हमारे से सहन नहीं होता। तो सुंदर सा जी, दूसरे की जो जितनी धन संपत्ति है उस पर हमारा अधिकार नहीं है। इसलिए सुंदर सा जी धर्म शास्त्रों में बताया कि मातृवत परदारेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत। क्या बताया? मातृवत परदारेषु परद्रव्येषु लोष्ठवत, कि दूसरी माँ को अपनी माँ समझो और दूसरी कोई दूसरे घर की दिकरी लड़की को पुत्री को बहन समझो।
ये आपका अधिकार नहीं है दूसरे रूप में देखने का। और सुंदर साथ बताया कि दूसरे के धन को क्या समझना, मिट्टी के समान समझो। दूसरे के धन को मिट्टी के समान समझो, दूसरे के धन पर तुम्हारा अधिकार नहीं है। और कोई माँ बहन हो या कोई पुत्री किसी की हो, लड़की हो, उसको आप माता, बड़ी हो तो माता या छोटी हो तो बहन के समान मानो, उस पर तुम्हारा तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है सुंदर साथ जी। तो हम हमारे अंदर जो अग्नियां जल रही है कई प्रकार की, मैं कितनी अग्नि की बात करूं और कितनी अग्नि की बात को छोड़ूं। तो आगे सुंदर साथ जी देवचंद्र जी ने बताया और धामधनी ने भी अभी अभी वाणी में बताया, ऐसे कई प्रकार की अग्नि जल रही है, ये आपको बार बार अनेक जन्म मरण के चक्र में डाल देती है, घुमाती है, भटकाती है। तो बार बार अंदर से जो तृष्णा उत्पन्न रही हो रही है, इच्छा उत्पन्न हो रही है, उसको एक धामधनी की वाणी से ही मरेगी, उसके सिवाय कोई उपाय आपके पास नहीं है। तो बिच्छू का मंत्र तब देवचंद्र जी के अंदर की बुद्धि महान थी, उसने बोल दिया कि मेरे पास तो अखंड का मंत्र है, मैं रोज नित्य उसका ध्यान करता हूँ। और उसके बाद वो घर की परिक्रमा भी करते रहते थे। किसकी? हरिदास जी के घर की परिक्रमा भी करते रहते थे सुंदर साथ जी। ये हरिदास जी से सहनीय नहीं था, क्योंकि हरिदास जी का घर और मंदिर दोनों एक था, दो मंजिल का घर था। तो उसको ऐसा लगा कि ये कठोर साधना और कठोर जो परिक्रमा करे मेरे से सहनीय नहीं है। तो एक बार वो जरो जरोखे से देख जाते हैं, फिर रोकते हैं, फिर दोबारा भी यही प्रतिक्रिया होती रहती है, दोबारा भी यही कार्य चालू रहता है। तो आगे सुंदर साथ जी फिर हरिदास जी पूछते हैं कि देवचंद्र जी तुम्हारी क्या इच्छा है? क्या पूछते हैं? तुम्हारी क्या इच्छा है मेरे को बता दीजिए ने। तब उसने बोला कि भाई मेरी इच्छा तो ये है कि आपकी जैसी आज्ञा हो, आपकी जैसी आज्ञा हो, वो हुक्म मैं सिरोधार्य करूंगा, मैं ऐसे सामने से नहीं मांगूंगा। वो एक पहर दिन के और रात्रि के कितने पहर रहते? आठ पहर। आठ पहर में सात पहर हरिदासी के वहां रहते थे और बारह से तीन रात का एक ही पहर अपने घर में आते थे देवचंद्र जी। और फिर जल्दी से सुबह को चले जाते थे परिक्रमा, हरिदास जी की सेवा, बर्तन मांजना, झाड़ू लगाना, ये सब सेवा में ऐसे मग्न रहते थे। उसकी सेवा देखकर सुंदर साथ जी एक दिन हरिदास जी ने नक्की कर लिया, फिक्स कर लिया फाइनल कि भाई मैं आपको मेरे पास बांके बिहारी और बाल मुकुंद की दो सेवा है, तो मैं एक सेवा आपको देना चाहता हूँ। तो देवचंद्र जी ने बोला कि आपकी जैसी आज्ञा। उसके लिए सुंदर शाह जी एक दिन भी फाइनल कर दिया कि उस दिन पे मैं आपको सेवा देने के लिए बुलाऊंगा, तो उस दिन पे आप मेरे घर पे आ जाना। किसको बोला? हरिदास जी ने देवचंद्र जी को बोला। तो सुंदर शाह जी, Prannath सुंदर शाह जी उस प्रसंग से निष्ठा का, जो देवचंद्र जी की निष्ठा वाली सेवा देखी और देवचंद्र जी ने हरिदास जी की निष्ठा वाली भक्ति देखी, सेवा भी देखी और नित्य क्रम भी देखा, तो वही क्रम में वो भी सेवा करने लगे थे। ऐसे आज हरिदास जी ने निष्ठा देखी, किसकी? देवचंद्र जी की। तो एक सेवा बांके बिहारी और जो बाल मुकुंद की दो मूर्ति थी उसमें से बाल मुकुंद की सेवा देने के लिए उसने निर्णय कर लिया और एक दिन पक्का भी कर लिया। तो उस दिन में सुबह को स्नान आदि क्रिया से निवृत्त होकर जब मंदिर में गए तो वहां बाल मुकुंद दिखाई नहीं पड़े। सुंदर सा जी, बाल मुकुंद की मूर्ति अदृश्य हो गई। क्या हो गई? अदृश्य हो गई। तो सेवा किसकी कर ली हरिदास जी ने? सुंदर साथ जी किसकी सिर्फ सेवा की? बांके बिहारी जी की सेवा की और उसको भोग लगाया, बाल भोग सुबह का लगाया। और बाल भोग लगाने के बाद क्या किया? घर के परिवार बच्चों को, लोगों को प्रसाद खिला दिया। लेकिन उसने एकादशी में कैसा करते हैं? उपवास करते हैं ने। ये मैं आज आगे, आगे एकादशी का आएगा तभी मैं विस्तार से समझाऊंगी। तो सुंदर सा जी तभी उस दिन में हरिदास जी ने एकादशी जैसे दिन जैसे होता ऐसा ही व्रत उपवास का दिन अंदर से निर्णय ले लिया कि मैं आज पूरा दिन जब तक मेरे को यह मूर्ति वापस दर्शन नहीं दे देगी तब तक मैं भोजन या अन्न या जल नहीं लूंगा। तो ऐसे विचार करते करते वो अपने मंदिर, निज मंदिर के सामने बैठ गए सुंदर साथ जी। और घर परिवार के लोगों को पूछा पहले कि भाई आज कोई घर में आया था? तब घर के लोगों ने बोला कि यहाँ किसकी ताकत, यहाँ किसकी ताकत के घर में आए, क्योंकि दरवाजे भी बंद है, ऐसे बाहर की खिड़की भी बंद है, कोई आया नहीं है। तो सुंदर साथ जी ऐसे में देवचंद्र जी भी आए। देवचंद्र जी को देखकर हरिदास जी ने बोला कि देवचंद्र आज जो मेरे को आपको एक बाल मुकुंद की मूर्ति देनी थी वो मूर्ति अदृश्य हो गई, मैं क्या करूं? आपके दिल में ऐसा विचार उठेगा कि आपको मूर्ति देने की इच्छा नहीं थी, इसलिए आपने ये मूर्ति अदृश्य या आपके देने की इच्छा नहीं होगी, इसलिए ऐसा बना होगा। तो ये बात सामने से जब जाहिर की तो देवचंद्र जी ने यह बोला कि हरिदास जी, आपने तो आपने तो अपने मन में संकल्प करके अपने भावों से आपने तो मूर्ति दे दी थी, लेकिन मेरे अंदर योग्यता या पात्रता नहीं बनी होगी, इसलिए मूर्ति अदृश्य हो गई है। आपका कोई दोष, आप अपराधी नहीं हो। सुंदर साथ जी, उस प्रसंग से हम आगे देखें कि आपका कोई दोष नहीं, आपने तो भाव से दे दिया था। तो जिस स्वरूप को, जिस रूप को कौन देव चंद्र जी को मूर्ति देनी है, उसके अंदर जो स्वरूप बैठा है ना, तो यहां भी आपको पता लग जाएगा कि हम नाम और रूप को, मैं पहले भी बताया था ना तीन चार दिन, कि नाम और रूप को देखना नहीं है, अंदर बैठने वाले स्वरूप कौन सा है वो देखना है। तो यहां भी देखो, हरिदासी कितने साल से देवचंद्र जी के साथ चार साल होने वाला है, उसके घर में आए ने चार साल होने वाला है, वहां चार साल हो जागे, हो जाएंगे भुजनगर में। तो तब तक पहचान नहीं पाए, क्योंकि स्वरूप अंदर लीला कर रहा है ना श्यामा जी स्वरूप। हरिदासी पहचान नहीं पाए सुंदर साथ जी। तो जब हम आगे बढ़ेंगे तो जिस दिन मूर्ति देनी थी वो मूर्ति जो अदृश्य हो गई, तो देवचंद्र जी को बताया हरिदास जी ने कि मूर्ति क्या करूं मैं, मूर्ति तो अदृश्य हो गई। तब देवचंद्र जी ने बताया कि मेरी योग्यता बनी नहीं थी। तो उसने भी उपवास जैसा दिन किया, घर परिवार के सदस्य जो बड़े-बड़े थे उसने भी उपवास किया। उस दिन देवचंद्र जी तो घर पे चले गए, लेकिन क्या हुआ, हरिदास जी मंदिर के, निज मंदिर के सामने बैठ गए। पूरे दिन व्यतीत हो गए, रात भी, संध्या भी ढल गई, रात होने वाली है, रात्रि के बारह बजने वाले हैं। जब ऐसे आंख मीची, जबकि आई, क्या आई, जबकि आई आंख मीची, तो तभी आंख मीची, जो हमारी तमोगुणी निंद्रा होती ना, वो वाली निंद्रा नहीं, तमोगुण से आने वाली निंद्रा नहीं, लेकिन एक योग निंद्रा कहते हैं उसको। क्या कहते हैं? योग निंद्रा। जैसे समाधि में एक योगी चले जाते ना, तब उस टाइम पे एक योग निंद्रा आ जाती है। योग निंद्रा में वो सब कुछ अवचेतन मन कार्य करता है। क्या करता है? अवचेतन मन कार्य करता है। तो योग निंद्रा में चले गए, आंख मीची या झपकी लगी, तभी सामने बाल मुकुंद जी ने दर्शन सुंदर साथ जी दे दिए। और सीधे ही हरिदास जी ने पूछा कि हे बाल मुकुंद जी, हे प्रभु, हे भगवान, आप कहाँ थे, आप कहाँ थे? तब बाल मुकुंद ने बताया कि मैं कहीं भी गया नहीं था, मैं तो निज मंदिर में ही था। तब हरिदासी ने बोला कि तो आप निज मंदिर में थे तो मेरे को क्यों नहीं दिखाई पड़ा? पूरा ही दिन ऐसे बीत गया, लेकिन मैंने आपको देखा नहीं। तभी उसने बोला, बाल मुकुंद के सामने दर्शन हो रहा है और बातचीत वार्तालाप भी हो रहा है। तभी बोला कि मैंने आपकी दृष्टि को बांध लिया था, मैंने आपकी दृष्टि को बांध लिया था, मेरी मूर्ति तो जड़ है, मैं कल भी लिया था ने। बाल मुकुंद क्या कह रहे हैं, मेरी मूर्ति तो जड़ है, जड़ मूर्ति कभी हिलती नहीं है, वो एक पैर कदम आगे रखती नहीं है। मैंने आपकी दृष्टि को बांध लिया इसलिए आपको दिखाई नहीं पड़ा। आप जाओ, निज मंदिर में ही मैं बैठा हूं, मूल मंदिर में ही मैं बैठा हूं। तब जब का, कौन हरिदास जी निज मंदिर में गए तो सुंदर साथ जी वहां बाल मुकुंद की मूर्ति दिखाई पड़ी। और उसने यह भी आगे बताया बाल मुकुंद जी ने कि देवचंद्र जी जो दुखी हो उसको मूर्ति तो दो, तो मूर्ति की सेवा उसके लिए सहनीय नहीं है, क्योंकि ये मैं नहीं सहन कर पाऊंगा। ये आगे अभी बताएंगे। और भी आगे बताया कि उसको मूर्ति की सेवा नहीं देनी है, यहां भी मना कर दी। तो धामधनी ने पहले कहां छुड़वाया था हमको मूर्ति से? व्रज में इंद्र की पूजा शुरू की, तभी भी मूर्ति से छुड़वाया ने कि इंद्र की पूजा नहीं करनी है। और कल देवचंद्र जी मूर्ति की मंदिर में गए तो वहां भी मना किया। अंदर से एक प्रेरणा मिली ने कि मूर्ति की परिक्रमा से कुछ मिलने वाला नहीं है। और अपने इलाके में भी मूर्ति की परिक्रमा कितनी देर तक करते रहते थे? एक पहर तक। और कितने साल की? 3-4 साल वहां भी खोज की, लेकिन कुछ मिला नहीं। और यहाँ भी धामधनी बता रहे हैं कि तुमको इन स्वरूप की भई ना पहचान, तुमको इन स्वरूप की भई ना पहचान। हे हरिदास जी, जो देवचंद्र जी को आप मूर्ति दे रहे हो, ये कौन बोल रहा है सुंदर शाह जी? बाल मुकुंद जी। बाल मुकुंद जी कह रहे हैं कि जिसको आप मूर्ति दे रहे हो उसके स्वरूप की आपको पहचान नहीं है। अभी मैं यहाँ भेद स्पष्ट करूंगी सुंदर शाह जी, सिर्फ ये बात नहीं है कहने की, घटनाक्रम नहीं है ये।
यहाँ बताया कि जिस स्वरूप ने अंदर आवेश शक्ति गई थी ना, ब्रज में लीला की थी, किस तन में लीला की थी? मैंने बहुत विस्तार से लीला ली। कृष्ण नाम के तन में, कृष्ण नाम के तन में जिस स्वरूप ने व्रज में लीला की थी और राधिका जी नाम के तन में जिस आवेश शक्ति किसकी थी? श्यामा जी की। श्यामा जी की आवेश शक्ति राधिका जी नाम के तन में थी और व्रज में जो कृष्ण नाम के तन धारण किए थे उसमें अक्षरातीत की आवेश शक्ति थी। तो जो दोनों की लीला व्रज और रास में हुई, तो व्रज वाली जो लीला है बाल मुकुंद वाली ग्यारह साल और बावन दिन तक की, वो लीला में उसने मेरे तन का आधार लिया था। किसने बताया? बाल मुकुंद ने बताया कि मेरे तन का आधार लिया था, तो मैं उसके आधार पर तो मैं अखंड में हूं, उसके माध्यम से तो मैं अखंड में हूं। कौन, किसने बताया? बाल मुकुंद ने, कि उसके माध्यम से मैं सबली के कारण मैं अखंड हुआ हूं व्रजलीला के माध्यम से, तो मैं उसकी सेवा सहन नहीं कर पाता। जो कदाचित देवचंद्र जी दिलगिर हो तो वाघा वस्त्र की सेवा दे देना सुंदर साथ जी। तो यहाँ भी आपको एक प्रश्न खड़ा होगा कि बाघा वस्त्र की सेवा क्यों दी? ये भी एक जड़ है ने, जैसे मूर्ति जड़ है तो वाघा वस्त्र भी जड़ है। ऐसे कई सुंदर साथ में प्रश्न होते हैं और आत्मा भी प्रश्न करती है, कहीं बीजा दूसरा संप्रदाय वाली भी, वो भी बोलती, कल भी एक दीदी बोल रही थी परसों भी कि तुम्हारे संप्रदाय में वाघा वस्त्र ने मोरली मुंगट की सेवा होती है क्या? कोई पूछ रहे थे, बिन प्रणामी थे बेचारे, उसको पता नहीं था कि हम, हमने तो बस अभी तक यह सुना है कि Nijanand संप्रदाय में बाघा वस्त्र और मोरली मुंगट की सेवा होती है। नहीं सुंदर साथ जी, आप भ्रम में हो। हमारे संप्रदाय में वाघा वस्त्र मोरली मुंगट तो सिर्फ बाह्य वस्त्र आभूषण है, ये बाह्य वस्त्र आभूषण है, एक श्रृंगार है, उसकी सेवा नहीं होती। उसके नीचे आप देख रहे हो ना सब आत्माएं, उसके नीचे जो धर्म ग्रंथ है, जो पांचवा Veda, आत्मवेद, स्वसम Veda, जिसको बोलते तारतम-वाणी, कुलजम वाणी स्वरूप साहेब, उसकी सेवा है, उसकी सेवा हम करते हैं। किसकी? तारतम-वाणी की सेवा करते हैं। और एक आपको प्रश्न उठेगा कि जो वाणी है वो एक ज्ञानमय मूर्ति है, क्या है? आपको प्रश्न उठेगा, क्योंकि मेरे को पता था कि आज मेरे को यह प्रसंग लेना था।
इसलिए मैंने कल ये विस्तार से नहीं किया। बहुत प्रश्न मेरे सामने आते, मैं बाहर इलाके में गुजरात, गुजरात से आउट जाती हूँ तो और आत्माएं और मत संप्रदाय वाली आत्माएं पूछती है कि तुम्हारे संप्रदाय में तो बाघा वस्त्र और मोरली मुंगट की सेवा होती है। तभी मैं बार बार समझाती हूँ कि नहीं, Veda ओं में आठ प्रकार की मूर्ति का वर्णन किया गया है। मैं एक दिन बात ली थी लेकिन आज दोबारा दोहरा रही हूँ क्योंकि ये बात आई इसलिए मैं जोड़ रही हूँ कि उसमें लोहे की मूर्ति, चांदी की मूर्ति, सोने की मूर्ति, ऐसे पंचधातु की मूर्ति, पत्थर की मूर्ति, ऐसी जो आठ प्रकार की मूर्ति है, एक कॉपर की मूर्ति, ऐसे आठवीं मूर्ति Veda में बताई गई है ज्ञानमय मूर्ति। Veda में क्या बताया गया? ज्ञानमय मूर्ति। तो Veda ओं में एक पार ब्रह्म को छोड़कर किसी अन्य देवी देवता की पूजा का निषेध है। क्या है? एक पार ब्रह्म को छोड़कर कोई जो देवी देवता की आप तैंतीस करोड़ के नाम से सेवा पूजा करते आ रहे हो या भक्ति पूजा या जो भी आराध्य इष्ट रूप में मान रहे हो, आप Veda को खोलकर देख लीजिए। मैं बार बार यहाँ से बोल रही हूँ कि मीडियो में जा रहा है, मैं एक शब्द का उच्चारण Veda या उपनिषद या शास्त्रों से विरुद्ध नहीं कर पाती। जो मैंने प्रमाण देखा है वही बात मैं आपके सामने रखती हूँ। सुंदर सा जी, Veda में आठवीं मूर्ति जो है वो ज्ञानमय मूर्ति बोली है, कही गई है कि आप जो तैंतीस करोड़ के देवी देवताओं के नाम पर जड़ मूर्ति की पूजा कर रहे हो तो उसकी अपेक्षा, उसकी अपेक्षा आप मान लो देवी की कर रहे हो तो देवी भागवत घर में पधराइए, शिव की कर रहे हो तो माहेश्वर तंत्र पुराण संहिता या शिव पुराण पधराइए, या भगवान राम की कर रहे हो तो घर में रामायण पधराइए, या योगेश्वर भाई बहन हो तो घर में गीता पधराइए, या भागवत को मान रहे हो बाल गोपाल की घर में पुष्टि मार्ग में जो लाला की सेवा कर रहे हो तो घर में भागवत पढ़िए। तो मैं रोज एक बार अलग अलग मोड़ से बात बता रही हूँ। तो Veda में सुंदर साथ जी एक परमात्मा की बात कही गई है। दरे हर एक पुरुष सूक्त चारों Veda में आया है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अर्थवेद, चारों Veda में पुरुष सूक्त आया है। और एक परमात्मा की बात आई है, न त्वा अन्यो न पार्थिवो न जातो न जनिष्यते। यह परमात्मा के सिवा और अन्य कोई परमात्मा नहीं है। एक ही पूर्ण ब्रह्म, पूर्णमद पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेव शिष्यते। ये परमात्मा पूर्ण है, उसका धाम पूर्ण है, उसका धाम अनंत है। वो पूर्ण परमात्मा ऐसे दिव्य सतचिदानंद से भरपूर ऐसे ऐसे सुंदर साजी परम धाम में दिव्य भूमिका में रह रहे हैं।
एक परमात्मा को छोड़कर जो 33 करोड़ के नाम पर आज जड़ मूर्ति की जो पूजा हो रही है, उस पर आज मैं Veda ओं का प्रमाण विस्तार से देना चाहती हूँ। आप ध्यान से सुनना। और मेरे पापा भी कल बता रहे थे कि आप इतना बोल दो कि ज्ञानमय मूर्ति। मैंने बोला कि भाई मैं ज्ञानमय मूर्ति बार बार बोल रही हूँ कि भाई ज्ञानमय मूर्ति की पूजा करो ने, करनी ही है तो उसकी सेवा करो ने, जड़ मूर्ति की क्यों कर रहे हो? तो आज मैं अलग रूप में मैं समझाऊंगी सुंदर साथ जी, क्योंकि बार बार प्रश्न उठता है, जो भी धर्मशास्त्र इस संसार में आए वो परमात्मा के स्वरूप का वर्णन और साक्षी लेकर आए। जहां जहां साक्षियां दी गई, इशारे दे दिए, प्रमाण दे दिए, परमात्मा के हुक्म से दे दिए, दे दिए गए। तो सुंदर साथ जी, सीधे परमात्मा के आवेश स्वरूप से एक धर्म ग्रंथ आया है। ये वाणी जो सब शास्त्र और Veda ओं आए वो परमात्मा के हुक्म से आया, और जो ये वाणी आई वो सीधे परमात्मा के आवेश स्वरूप से मिहराज के महामती के धाम दिल से अवतरित वाणी है सुंदर साथ जी। और मैं आगे बताऊंगी कि ये वाणी जो उतरी वो परमात्मा का साक्षात वांगमय क्लेवर है। क्या है? वांगमय क्लेवर है। उसका मतलब वो बोलती हुई वाणी है। जब हम उसको पढ़ेंगे, उसका मनन चिंतन करेंगे, तो उसमें से स्वयं पारब्रह्म परमात्मा उसका उत्तर देंगे, उसका जवाब देंगे। यही ये ब्रह्मवाणी है। उसमें कोई राजा रानी की कथा नहीं है, उसमें कोई देवी देवता की कथा नहीं है, उसमें कोई जो राजा या जो भी अभी तक जो जो अवतार हो गए उसका कोई इतिहास या हिस्ट्री नहीं है। उसमें सिर्फ परमात्मा और आत्म तत्व की बात है सुंदर साथ जी। और आत्मा को आज मैं आह्वान कर रही हूँ कि यह पांचवा धर्म ग्रंथ जो आया, पांचवा Veda आया, ये अंतिम Veda है। ये वांगमय परमात्मा के ज्ञानमय स्वरूप है। जो जब उसको हम पढ़ेंगे तो धामधनी परमात्मा पूर्ण ब्रह्म हमको सीधे ही उत्तर देंगे, हमारे साथ बातचीत करेंगे। लेकिन जड़ मूर्ति को पूजने से हमको कुछ मिलने वाला नहीं है। और मैं एक बात Veda ओं की रखूंगी, आप ध्यान से सुनना, अपना कान खोलकर ध्यान से सुनना सुंदर साथ जी। Veda ओं में जो 33 करोड़ को आपको एक प्रश्न उठेगा कि 33 करोड़ किस आधार पर माने गए, क्योंकि प्रश्न उठेंगे ने कि संसार के जीव तो मान रहे, तो किस आधार पर मान रहे हैं। तो मैं ये साफ बता दूंगी आज आपको <clears throat> तैतीस करोड़ देवी देवता नहीं है, पहले ये तो सुन लो पहले पक्का। जो बात बताई गई है उसमें एकादश रुद्र, एकादश रुद्र, द्वादश आदित्य, कितना हुआ? द्वादश आदित्य बार, एकादश रुद्र, तो बार प्लस ग्यारह करो, एक इकतीस हुए, इक्कीस, मैं गिनती कराऊंगी, इक्कीस, तेईस हो गए, तेईस हो गए ना, द्वादश, हाँ, और पांच ज्ञानेंद्रिया और पांच कर्मेंद्रिया, दस और ग्यारहवा मन, द्वादश आदित्य, द्वादश आदित्य बारह महीने, तो साल के कितने महीने होते हैं हम गिनते जाएंगे। द्वादश आदित्य, एकादश रुद्र और अष्टवसु हो गए इकतीस। गिनो पहले तीनों को मिलाओ, एकादश रुद्र, द्वादश आदित्य और अष्टवसु, सबको मिलाओ, सबको मिलाओ। पहले मैं एकादश रुद्र का करूं। एकादश मतलब ग्यारह, सुनना, एकादश मतलब ग्यारह, पांच ज्ञानेंद्रिय, ध्यान से सुनना, पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय और ग्यारहवा मन। एकादश रुद्र हो गए, पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय और एक ग्यारहवा मन। वो द्वादश आदित्य, आदित्य एक साल के बारह महीने होते हैं। कितने होते हैं? बारह महीने होते हैं। बोलते हैं ना हम, आप एक देखते हैं ना बारह महीने, इंग्लिश अंग्रेजी के अलग होते हैं बारह महीने, जनवरी फरवरी मार्च, और ऐसे ही यहाँ में कार्तक माक्षर शुद्ध पौष महाफागण, ऐसे हम बारह महीने। तो द्वादश आदित्य, एकादश रुद्र, अष्टवसु, अष्टवसु में पांच पंच तत्व, पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, मन, बुद्धि और अहंकार। हम ऐसे समझते आ रहे हैं ना, लेकिन मन, बुद्धि और अहंकार निकाल दो, पांच तत्व रखो सिर्फ। अष्टवसु में पांच तत्व रखो, पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, ग्रह, नक्षत्र, ग्रह, नक्षत्र और चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र और चंद्रमा। तो अष्टवसु हो गए, पांच तत्व, ग्रह, नक्षत्र और चंद्रमा, तो अष्टवसु हो गए। तो प्लस करो, एकादश रुद्र, द्वादश आदित्य, द्वादश आदित्य प्लस अष्टवसु करो तो बीस हो गए। बारह प्लस आठ बीस, और एकादश रुद्र तो इकतीस हो गए। इकतीस प्लस बत्तीस में प्रजापति, बत्तीस हो गए प्रजापति यज्ञ। और तैतीसवां जो देवता है वो इंद्र। इंद्र मतलब विद्युत, इंद्र मतलब विद्युत। मैं पूरा आगे का भाव समझाऊंगी। आपका शरीर कैसे चल रहा है? पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय और ग्यारहवां मन से चल रहा है। फिर हमारे शरीर में, मैंने द्वादश आदित्य बताया, हमारे शरीर में जो पांच तत्वों से रचना हुई है, अष्टवसु में पांच तत्वों से रचना हुई है, और दिन और रात्रि भी हो रहा है, ग्रह और नक्षत्र भी बदल रहे हैं, सूर्य भी उग रहा है, दिन पूरा हो रहा है, रात्रि में चंद्र उगता है, फिर रात्रि पूरी होती है, फिर दिन उगता है। तो सूर्य और चंद्र का उगना और अस्त होना, ऐसे दिन और रात्रि होती रहती है। फिर हमारा शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष, तो पंद्रह दिन का वो भी हमारा होता है ना, पंद्रह दिन शुक्ल पक्ष और पंद्रह दिन कृष्ण पक्ष, ऐसे करते हमारा एक महीना होता है। ऐसे एक साल के कितने महीने होते हैं? बारह महीने होते हैं। तो बारह महीने में हमारा पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय, पांच पंचमहाभूत और दिवस दिन और रात से हमारी शरीर की अवधि पहले एक सप्ताह पूरा होता, महीना पूरा होता, साल पूरी होती, ऐसे करते करते पचास, साठ, सत्तर साल, अस्सी साल पूरे होते और एक दिन जाना होता नहीं सुंदर साथ जी, जाना होता नहीं हमारा एक दिन संसार को छोड़कर। तो अष्टवसु, द्वादश आदित्य और एकादश रुद्र इकतीस हो गए। तो हमारे अवधि को कौन काटता है? ये दिन और रात्रि और साल के बारह महीने काटते हैं। ऐसे हमारा शरीर की जो रचना बनी है। फिर बत्तीसवां प्रजापति, प्रजापति को शास्त्रों में क्या कहा गया है? यज्ञ। तो आज हम जो जाहिर यज्ञ कर रहे हैं, होम हवन यज्ञ, पहले यज्ञ था पता है, गौमेघ यज्ञ, नरमेघ यज्ञ, अश्वमेघ यज्ञ, ऐसे राष्ट्र यज्ञ बहुत होते होते थे पहले। मैंने परसों भी बताया था, जैसे एक कुंड बनते उसमें कई गौमेघ यज्ञ करते, नरमेघ यज्ञ करते, ऐसे गौमेघ, नरमेघ, अश्वमेघ। तो ऐसे यज्ञ की बात यहाँ नहीं है, समझ में आ रहा है ना? यज्ञ फिर हमारे नया मकान बनता, नया घर बनता, तो हम वास्तु के टाइम पे क्या करते, उद्घाटन के टाइम पे यज्ञ करते ने, एक कुंड बनाते और कुंड में हम स्वाहा वो ब्राह्मण लोग Veda ओं का मंत्र उच्चार, शास्त्रों का मंत्र उच्चार करते हैं, और घर के लोग क्या करते हैं, वो मंत्र उच्चार करते हैं, हम स्वाहा करते तभी क्या हुआ करते, घी का होम, होमते ना मंदिर है, अर्पण करते ना घी को, फिर जौ को तल को अर्पण करते ना यज्ञ के कुंड में। तो वो वाला यज्ञ नहीं हो, तो जितनी देर हम घी या जो भी हम अंदर सुंदर साथ जी अर्पण कर रहे हैं कुंड में, ये तो इतनी देर तक जलता रहेगा। वो वाला यज्ञ नहीं है। ज्ञान यज्ञ की बात क्या कही जा रही है, क्या ज्ञान यज्ञ की बात कही जा रही है। आज आप 10 दिन से यहाँ क्या यज्ञ में आए हो, यहाँ क्या हो रहा है? ज्ञान यज्ञ हो रहा है। ज्ञान यज्ञ से आपके अंदर प्रकाश होगा और आपके अंदर पहचान होगी कि परमात्मा कौन है, हमारा घर कहाँ है, हमारे धनी कौन है और हमारा धाम कहाँ है। तो जाहिरी वाले कुंड और अं-, ये नहीं, हमारे अंतस्करण रूपी कुंड में, हमारे अंतस्करण रूपी कुंड में, मन बुद्धि चित्त अहंकार रूपी कुंड में क्या होमना है? प्रेम रूपी घी होम के ये ज्ञान रूपी यज्ञ जो आप ज्ञान रूपी वचन सुन रहे हो, ये वचन डाल के धाम धनी के चरणों में पहुंचना है। तो वो हो गया बत्तीसवां, इकतीस तो पहले हो गया था, तो ये शरीर में तो माध्यम बनाया। बत्तीसवां क्या? ये प्रजापति, और तैतीसवां विद्युत, उसको बोला शास्त्रों में, Veda ओं में इंद्र बोला। क्या बोला? इंद्र। वो स्वर्ग वाला इंद्र नहीं, इंद्र मतलब विद्युत। तो हमारे सबके अंदर कहां से चेतना आई? चेतना हमारे अंदर जो चैतन्य आया वो कहां से आया? हमारा तार कहां जुड़ा हुआ है? मैं छोटी-छोटी बातों से समझा रही हूं कि क्योंकि कोई पुरावे के या कोई प्रमाण से बात आपके अंदर समझ में आ जाए सुंदर साथ जी, लेकिन समय तो नहीं है। मैं बार बार तीन तीन बार ये बात को दोहरा कर समझा रही हूँ। तैतीसवां जो है वो विद्युत, हमारा तार, आत्मा का तार परमात्मा के साथ जुड़ा हुआ है। तो जो हमारा संचालन हो रहा है, ये पूरा संसार का जो नेतृत्व हो रहा है, वो परमात्मा की कृपा से, परमात्मा के हुक्म से हो रहा है। जैसे मान लो इस पंडाल में कितने पंखे चल रहे हैं, कितनी लाइटें जल रही है, मान लो ये पंखे भी जल रहे हैं, मान लो मीडियो वाले भी लाइट का यूज कर रहे हैं ना, तो सबके तार कहाँ जुड़े हैं? मान लो यहाँ कोई भी थर्मो पावर हो गए वहां जुड़े, और वो कहाँ जुड़े हुए हैं?
हमारे मीटर से जुड़ा हुआ होगा ना, कहीं से तो लाइन ये खींची होगी ना सुंदर शाह जी, ये केबल कहाँ से तो लिया होगा ने। मान लो कि वहां से ही स्विच बंद कर दे, थर्मोफार्मर से, थर्मोफार्मर से स्विच बंद कर दे, तो क्या पंखे चले गए? ये बिजली आएगी लाइट में? ये बल्ब में आएगी बिजली क्या? नहीं आएगी ने। ऐसे तैतीसवां जो है हो विद्युत, तो हमारा तार, सबकी आत्माओं का तार किसके साथ जुड़ा है? एक परमात्मा के साथ। वहां से बिजली आ रही है और हम, हम सब क्रिया कर रहे हैं सुंदर शाह जी। तो ये तैतीस हुआ, ये तैतीस चेतन देव को छोड़कर ये चेतन बनाने, ये चेतन बनाने कौन बना चेतन? ये शरीर चेतन बना। ये तैतीस चेतन देवताओं को छोड़कर हम चौंतीसवां जो ये तैतीस अंदर आया, कैसे चैतन्य एक निकल जाए तो उसमें कुछ बचेगा क्या? तार वहां से एक अलग हो जाए तो उसमें कुछ बचेगा क्या? तो ये तैतीस प्रकार के जड़ देवताओं की पूजा छोड़कर चौंतीसवां देवता कौन है? पूर्ण ब्रह्म परमात्मा। और आज संसार के लोग तैतीस करोड़ के नाम पर कितनी एक पत्थर को आकार देकर कितने मूर्ति की पूजा कर रहे हैं। आप Veda खोलकर देख लेना कि Veda ओं में तैतीस करोड़ नहीं, तैतीस प्रकार से ऐसे चल रहा है। और समाज, मैंने बोला ना कि कल भी बोला था, परसों भी बोला था कि वो जो महाभारत का युद्ध के पश्चात ये पौराणिक और जो ये वांग मार्गियों की जो प्रचलन शुरू हुआ और मूर्ति पूजा चालू हो गई और जड़ मूर्ति ने सबको फंसा के गहरी खाई में डाल दिया कि आज तक वो मानव निकल नहीं पाए। सुंदर शाह जी, ये तैतीस को छोड़कर किसकी सेवा करनी है उपास्य? एक परमात्मा की। ये तैतीस कैसे ही वास्तव में क्या है? तो जैसे सृष्टि की रचना मैंने पहले भी दिन बताई थी, दूसरे दिन भी बताई थी कि सृष्टि की रचना जब सतयुग में प्रारंभ में हुई तो जम्मू कश्मीर और तिब्बत के जो भाग है हिमालय के, वहां सृष्टि प्रारंभ में उत्पन्न हुई। मांस जो छह प्रकार की सृष्टि की रचना बताई गई है, तो सबसे पहले सत्यवादी और ज्ञानवादी, सत्यवादी मन वचन कर्म से सत्य का आचरण करने वाले ऐसे विद्वान पहले पैदा हुए, ऐसे ऋषि मुनि पहले पैदा हुए। तो ये उसकी जनसंख्या बढ़ते बढ़ते तैतीस हुई सुंदर शाह जी। तो उस प्रकार के मान्यता के आधार पर आज संसार में तैतीस करोड़ वो जनसंख्या बढ़ती बढ़ती 33 करोड़ पर पहुंची। तो 33 करोड़ पर पहुंची तब तक तो सब सतोगुणी रहे। समझ गए मेरी बात? तब तक तो सब सतोगुणी रहे। तो उसका नेतृत्व करना इसके लिए किसको सौंपा गया? इंद्र को सौंपा गया। वहां इंद्र को सौंपा गया। वो तैतीस, 33 करोड़ जनसंख्या का नेतृत्व इंद्र करने लगे। तो 33 करोड़ से जब आगे जनसंख्या बढ़ी तो फिर अंदर विकार पैदा होने लगे, तमोगुणी मानव बनने लगे, रजोगुणी भी बनने लगे। तब तक तो सतोगुणी सत्यवादी विद्वान थे। तो उस मान्यता के आधार पर, उस सिद्धांत के आधार पर आज संसार में 33 करोड़ के नाम पर जो सत्यवादी मानव पहला पैदा हुए, वो मान्यता की बात दिल में समझ में नहीं आई और आज अलग रूप से वो जड़ प्रकार की मूर्ति को पूजने लगे सुंदर साथ जी। तो ये अंध परंपरा है। ये क्या है? अंध परंपरा है। जड़ मूर्ति को पूजना नहीं चाहिए। तो यहाँ वाघा वस्त्र की जो हमारी सेवा चल रही थी कि श्री Krishna-Pranami धर्म में, Nijanand संप्रदाय में बाघा वस्त्र और किसकी सेवा करते हैं? मोरली मुंगट की। लेकिन मोरली मुंगट और वाघा वस्त्र तो उसका श्रृंगार है, उसका आभूषण है। उसके अंदर जो स्वरूप विराजमान है परमात्मा का ज्ञानमय, उसकी सेवा होती है सुंदर साथ जी। जड़ मूर्ति की सेवा नहीं होती। कोई वाघा, तो आपको एक प्रश्न उठेगा कि वस्त्र भी एक जड़ है, मैंने अभी बात छोड़ी, लेकिन स्थूल मूर्ति की पत्थर की अपेक्षा ये वस्त्र जड़ तो है लेकिन उसमें कोई आकार नहीं होता। तो हमारे अंदर एक प्रेममय भाव पैदा होता और तभी उस टाइम पे वाणी उतरी नहीं थी। तो सुंदर साथ जी बाघा वस्त्र की बात प्रचलन में आई और ये सेवा भी दे दी। और घर में देवचंद्र जी आकर वो सेवा को सिर पर पधरा के सुंदर साथ जी, हाँ, फिर हमारी बात वहां अधूरी आधी रह गई कि बाल मुकुंद ने बताया कि उसको जो दुखी हो जाए देवचंद्र तो क्या देना? बाघा वस्त्र की सेवा दे देना। तो बाबा वस्त्र की सेवा के लिए बोला। फिर हरिदास जी सोचने लगे कि चलो जल्दी से मैं देवचंद्र जी को ये बात बताऊं, जल्दी से बताऊं। तो वो सामने से बाजार में गए। सामने बाजार में कौन मिला? देवचंद्र जी भी मंदिर में सेवा के लिए आ रहा था सुंदर साथ जी। देवचंद्र जी दोनों का मिलन बाजार में हुआ और वहां से बात प्रारंभ कर ली। घर पे पहुंचे, प्रारंभ करे इससे पहले उल्टी गंगा बही। क्या बही? अभी तक इस संसार में गुरु के चरणों में शिष्य तो पढ़ते हैं, कभी भी शिष्य कभी भी गुरु के चरण में पढ़े? अभी तक अभी को, कोई जगह कोई स्थानों में जहां गुरु परंपरा चल रही है, जहां गद्दी की परंपरा चल रही है, यहाँ उल्टा कार्य हुआ कभी? वहां कभी भी उल्टा कार्य हुआ कि एक दिन गुरु के चरणों में शिष्य पढ़ते थे, आज शिष्य के चरण में? संसार में ऐसी अनघटित घटना घटित हुई सुंदर साथ जी। और कौन उसके चरणों में गिर पड़ा? हरिदास जी। तब देवचंद्र जी ने बोला, अरे गुरुजी ऐसा अपराध क्यों कर रहे हो, ऐसा अपराध मेरे को क्यों कर रहे हो, मेरे चरणों में क्यों पड़ रहे हो? तभी हरिदास जी ने बोला कि तुम्हारे स्वरूप की मेरे को पहचान नहीं हुई है। आज जो स्वरूप ने दर्शन दिया, मैं सेवा करते करते, किसकी बात है सुनना सुंदर साथ जी, सेवा करते करते चालीस साल पसार हो गए, पास हो गए, पचास साल पास हो गए, साठ सत्तर अस्सी साल पसार हो गए, लेकिन अभी तक राज जी ने दर्शन, बोलिए श्री Prannath, क्या बात की, क्या बात की सुंदर साथ जी, ये किसका किस्सा है, किसका घटनाक्रम है? मैं रोज ही बोलती आ रही हूं कि मैं परंपरा वाली वीतक नहीं कर रही हूं। ये किसका किस्सा है? ये हमारा है। हम भी पचास साठ साल से ऐसे ही प्रारंभिक सेवा करते आ रहे हैं सुंदर साथ जी, अभी आगे हम बढ़े नहीं है। तो तभी उसने हरिदास जी ने बोला कि बाल मुकुंद और बाल बांके बिहारी की सेवा करते करते बहुत साल गुजर गए, लेकिन अभी तक मेरे को तो मूर्ति की सेवा करते करते दर्शन नहीं दिया था। आज आपकी कृपा से, आज आपकी कृपा से मेरे को दर्शन हुआ। आपके अंदर तो जो परम धाम से जो श्यामा जी आई थी ना, वो किसके तन में बैठी थी? योग माया ब्रह्मांड में जो रासेश्वरी राधा ने जो लीला की, उसके अंदर बैठने वाली श्यामा महारानी है, उसको मैं पहचान नहीं पाया, तो मैं तुम्हारी सेवा सहन नहीं कर पाता। फिर अंदर हरिदास जी ने सोचा, फिर ऐसी बातें करते करते घर में पहुंच गए। फिर देवचंद्र जी ने पूछा कि क्या बाल मुकुंद मिल गए? तभी उसने बोला कि हाँ बाल मुकुंद मिल गए, चलो मैं आपको दर्शन कराता हूं, मैं आपको दर्शन कराऊं। फिर दोनों मंदिर, निज मंदिर में गए, वहां दर्शन करते हैं। दर्शन करने के बाद दोनों के बीच में बातों की आपले होती है। फिर हरिदास जी देवचंद्र जी के सामने बात रखते हैं। सुंदर साथ जी क्या बात रखते हैं?
क्या बात रखते हैं कि अरे मैंने अभी तक आपसे कितनी सेवाएं करवाई, कितनी सेवाएं करवाई कि आपको झाड़ू लगवाया, पोछा करवाया, घर की परिक्रमा करवाई, मेरे कपड़े धुलाए, पैर दबाए, बहुत सेवा करवाई। उसके, उसकी बात का मैं जो प्रायश्चित करूं तो मैं बहुत महापापी हूं, अपराधी हूं। उसका प्रायश्चित एक ही है, बस मैं आपके चरणों में झुक के आपका शिष्यत्व में ग्रहण कर लूं। तो सुंदर साथ जी उस बात से इतना ही सीख लेनी है, इतनी शिक्षा लेनी है। आप अपने जीवन को और आप जिसको मान रहे हो और जिसके पास आप ज्ञान ले रहे हो, तो मैंने कल भी बोला था कि देवचंद्र जी अलग-अलग स्थानों में अलग-अलग जगह पर खोज करने के लिए जा रहा है, जा रहे हैं सुंदर साथ जी। जब तक अंदर करार नहीं होगा, उसको शांति नहीं मिलेगी, लक्ष्य नहीं <clears throat> प्राप्त होगा, तब तक उसकी खोज चालू रहेगी। कल मैं इस आधार पर बताया था, आज मैं अलग मोड़ से आपको बताऊंगी कि आप भी मान लो, आप भी कई बार किसी का सुनते तो आप मान लेते ना कि मैं भाई यही गुरु की चर्चा सुन रही हूँ, यही गद्दी को मान रही हूँ, तो उसकी चर्चा ऊंची है, वो बड़े हैं ना। कई बार कोई सुंदर साथ बोल देते कि भाई गुरुजी कहते वो सत्य है ना, आप कहते वो सत्य नहीं। ऐसी ऐसी कई बातें चल पड़ती कि भाई गुरुजी तो ऐसे समझा रहे हैं और हमारे Satguru तो ऐसे समझा रहे हो, और आप आज आजकल के आज आप क्यों ऐसी बात कर रहे हो? ऐसे कई कई का प्रश्न रहता सुंदर साथ जी। तो ऐसा नहीं है, उसमें उम्र की कोई मर्यादा या उम्र की कोई परिधि या उम्र को कोई समय रहता नहीं है। जितना जित, जितना अध्ययन, जितना जित, जिसका प्रयास वो अपना स्तर बना सकते हैं। और मैं बताऊं, ध्रुव ने कितनी साल की उम्र में भगवान विष्णु भगवान का दर्शन हो गया था? पांच साल की उम्र में हो गया था ने। ऐसे सनकादि पांच साल में निकल गए थे या नहीं निकल गए थे? तो उसमें ऐसा नहीं कि पचास या चालीस या साठ या कोई बड़े स्थान पर बैठे हो तो वो ऊंची बात कर ले, या कोई गृहस्थी में या कोई संत मनीषी हो तो वो बात नहीं कर पाते, ऐसा सोचना नहीं चाहिए। जितना जिसका अध्ययन, जितनी जिसकी गहराई, तो ये अपना प्रयास, अपना परिश्रम और अपनी मेहनत रहती है। तो वो बातों में नहीं, मैं कल भी बताया था कि जहां आपको सत्य मिले, जहां आपको सत्य मिले, तो आज देखो हरिदास जी अभी तक गुरु बनकर बैठे थे ने, तो आज देवचंद्र जी छोटे हैं, भले गुरु थे, लेकिन देवचंद्र जी के अंदर किसका दर्शन किया? छोटे हैं, लेकिन आज उसके पास एक उच्च स्वरूप का दर्शन कर लिया ने, पहचान कर ली ने, तो झुक गए या नहीं झुक गए? मैं आगे आगे प्रसंग आता जाएगा, जैसे चिंतामणि आएंगे तभी मैं बताऊंगी। गद्दी बन, बत्ती बनकर बैठे थे ना सुंदर साथ जी, लेकिन अपना अहंकार सबके सामने समर्पित करके और हजारों शिष्यों के साथ झुक गए या नहीं झुक गए? उसमें उम्र की मर्यादा या कोई परिधि में बांधा नहीं जा सकता। तो यहाँ सुंदर साथ जी उसको बोला कि मैं सेवा आपको दूंगा, किसकी? चलो मैं बाघा वस्त्रों की सेवा दूंगा। तो फिर बाघा वस्त्रों की सेवा दी, अपने सिर पर लेकर वो कहाँ गए? अपने घर में गए। अपने घर में जाकर एक सुंदर स्थान चयन किया, सुंदर स्थान साफ सफाई करके एक निर्णय लिया, फाइनल किया और उस जगह पर सुंदर सेवा पधरा दी बाघा वस्त्र की। अभी उस स्वरूप को वो क्या मानेंगे, क्या मानेंगे? हरिदासी ने क्या किया था? अभी राज्य की पहचान नहीं हुई है सुंदर साथ जी। वहां सेवा पधरा दी और सेवा में वो मस्त हो गए। और सेवा में जब जब आगे बढ़ने लगे तो घर में जब सेवा आई तो अपने बाघा वस्त्र में रासेश्वरी बांके बिहारी जो कृष्ण है उस युगल स्वरूप का ध्यान करते थे ना अभी तो ब्रज वाली और रास वाली लीला का। तो फिर घर में जाकर अपने लिए हल्का प्रकार का आहार, हल्का प्रकार की चीज वस्तुएं, ऐसे राशन खरीद के लाते थे। युगल स्वरूप के लिए जो सेवा पधराई उसके लिए बहुत ऊंचे प्रकार के राशन खरीद के लाते थे और अंदर इतना भाव भरा सुंदर साथ जी, और अपना तन उसमें कैसे करा सुंदर साथ जी लगा दिया, अपना तन मन और जीव, अपना तन मन और जीव सब कुछ समर्पण कर दिया और सेवा में लग गए। और जैसे सेवा में लग गए तो लीलबाई को क्या लगा, कैसे सेवा करने लगे? पानी अपने हाथों से भरने के लिए जाते थे, एक बार भर के आते, ऊपर कोई किसी की परछाई पड़ जाती तो पानी गिरा देते, फिर दोबारा जाते। ऐसे पूरी पवित्रता के साथ, पूरी निर्मलता के साथ, पूरे भाव और निष्ठा के साथ सेवा करने लगे। तो हम भी कैसे राज्य की सेवा करेंगे सुंदर साथ जी? और राज्य के लिए उच्च प्रकार के मेवा मिठाई या वन फल जो भी आदि फल हो वो राज्य को भोग लगाएंगे सुंदर साथ जी। ऐसे देवचंद्र जी ने सेवा प्रारंभ की और चौका भी अपने हाथों से देते थे, झाड़ू भी घर में अपने हाथों से लगाते थे और भोग भी अपने हाथों से बनाते थे। सुंदर साथ जी बनाते थे और लगाते थे। तो एक दिन लीलबाई ने बोला कि हे स्वामी, हे पतिदेव, पड़ोस के लोग, जो पड़ोस के लोग होते ने, वो लोग मेरे को ताना मार रहे हैं, वो लोग मेरे को ताना मार रहे हैं और मेरे को सुनते सुनते सिर पक गए। ऐसा करो ने पतिदेव, क्या बोलते हैं पड़ोस के लोग कि अरे तू कैसी स्त्री घर में हो, क्या तू तेरे पति तेरे जीवते तू तेरे रहते हुए वो अपने हाथों से झाड़ू पोछा रसोई भोग सब कुछ करते, तू नहीं करती। तभी देवचंद्र जी ने बोला कि हे लीलबाई, तू मेरे माता पिता की सेवा कर रही है ने, जैसे मैं अपने आराध्य अपने इष्ट मानकर जो रासेश्वर बांके बिहारी का जो बाघा वस्त्र की सेवा कर रहा हूं, ऐसे तू मेरे माता पिता की सेवा कर रहे हो, तो उसमें मेरे को आनंद है, उसमें मेरे को सुख है। जो तू मेरे पतिदेव में मेरे आराध्य की मैं सेवा कर रही हूं, कौन? देवचंद्र जी बोल रहा है कि मैं कर रहा हूं, तो वो सेवा में मेरे पतिव्रता पने की जो सेवा हो रही है उसमें भंग हो जाया जाएगा और मेरे प्रेम भी कलंकित हो जाएगा, क्योंकि मेरा अपने आराध्य इष्ट के प्रति जो हमारा प्रेम है वो प्रेम आपके अंदर अजी-, अभी पहचान हुई नहीं है, आपके अंदर अभी पहचान नहीं हुई है। तो मैं आपको थोड़ी सी सेवा मैंने सौंप दी, झाड़ू लगाने की, पानी भरने की, और आपका मन नहीं लगा तो मेरा प्रेम कलंकित हो जाएगा। तो आप ऐसा करो, मेरा आराध्य यही है, आपका आराध्य भी यही है, लेकिन आपको ये पहचान नहीं हुई है, तो आप मेरे माता-पिता की सेवा करो और मैं अपने आराध्य बांके बिहारी के बाघा वस्त्रों की सेवा करता हूँ। तो ऐसे सेवा कर रहे सुंदर साथ जी। सेवा करते करते एक दिन ध्यान में मग्न हो गए सुंदर साथ जी। ध्यान में मग्न जैसे हुए, तो यहाँ भी ध्यान की बात सुंदर साथ जी आई या नहीं आई? आई ने। किसी को लगता है भाई ध्यान, ध्यान तो हम हलते हलते चलते मीन्स घूमते फिरते भी ध्यान कर लेते, ऐसे कोई बैठने की जरूरत नहीं पड़ती। किसी का प्रश्न रहता है कोई कोई का कि दीदी हम च-, घूमते फिरते भी ध्यान तो कर लेते, लेकिन घूमते फिरते हम भावलीनता में डूबते। किसमें? वो भाव में डूब सकते, लेकिन हमारा ध्यान नहीं हो पाता। देखो यहाँ अभी देवचंद्र जी को तो पूर्ण पहचान अभी राज जी की हुई नहीं है, अभी दूसरा दर्शन होगा। एक दिन अपनी मंदिर में सेवा में मग्न है और बा, बांके बिहारी के बाघा वस्त्र की सेवा करते करते उसका ध्यान कहाँ लग गया? ध्यान में परवाने के बाद जब एकांत में ऐसे ही मौन मंदिर के सामने बैठ गए और अपना ध्यान अखंड ब्रज में बाल मुकुंद के रूप में जो श्री कृष्ण जी ने लीला करी की थी, उसमें कौन स्वरूप था? अक्षरातीत का आवेश स्वरूप था। वही अखंड ब्रज बिहारी में चला गया और वहां गए तो देवचंद्र जी बैठे कहाँ हैं? भुजनगर में, अपने घर में। और यह दूसरा दर्शन हुआ। क्या दर्शन हुआ? कितने नंबर का? दूसरा। पहला दर्शन मैं फिर याद दिलाती हूँ, सिपाही वेश में मोहम्मद के रूप में रण में। वो कितनी उम्र की साल, कितने साल की उम्र थी उसकी? सोलह साल की उम्र थी, तभी पहला दर्शन हुआ। और आज दूसरा दर्शन कब होगा? छब्बीस साल में। ऐसे पंद्रह, पच्चीस और चालीस ले लो या सोलह, छब्बीस और चालीस ले लो। तो दूसरा दर्शन छब्बीस साल की उम्र में सुंदर साथ जी यहाँ हुआ और ब्रज बिहारी के रूप में उसने अखंड ब्रज में गए और वहां जाके किसको मिले? जसोदा माता जी को मिले। तो जसोदा माता जी की वो क्या पड़ती है? बहू। क्या बहू? उसके अंदर कौन बैठे थे? जसोदा माता जी। और देवचंद्र जी किस रूप में देखेंगे? मैं एक एक बात का स्पष्टीकरण किस लिए कर रही हूं, क्यों कर रही हूं, आपको समझ में आ जाए। वहां उसने पहले क्या तन धारण किया था? राधिका का। तो जसोदा यहाँ क्या बोलेगी? अरे बहुरानी राधिका जी आओ। फिर वो बोलेगी, वो तब ये क्या कर रही है? जब वहां देवचंद्र जी के अंदर से श्यामा जी के रूप में राधिका जी जब गई, तभी जसोदा दूध उबाल रही थी और पास में सखिया भी बैठी थी सुंदर साथ जी। तो वहां देवचंद्र जी श्यामा जी के रूप में वहां चले गए, राधिका रानी के रूप में। उसने बोला कि माता जी कान्हा कहाँ है? माता जी कान्हा कहाँ है? तब माता जी ने बोला कि कान्हा तो ऐसे चंचल नटखट है, ये थोड़े घर में रहता, ये तो बाल गोपाल के साथ वनों में खेलने के लिए चला गया है। तो माता जी ने बोला कि राधिका जी थोड़ा भोजन या मिठाई खा के तो जाओ। तब राधिका जी ने क्या बोला? ये दर्शन किस में हो रहा है? ध्यान में। किस में सुंदर साथ जी? ध्यान में। तो हमको क्या करना चाहिए घर में? क्या करना चाहिए? सेवा पूजा। सेवा पूजा के बाद क्या करना चाहिए? अरे वाणी पढ़नी। बोलिए Shri-Prannath वाणी पढ़ने के बाद क्या करना चाहिए? ध्यान करना चाहिए। किसका ध्यान करना चाहिए अभी? रास विहारी का। किसका करना चाहिए? बाल मुकुंद का। तो किसका करना चाहिए सुंदर साथ जी? अक्षरा, राज, मूल, बोलिए श्री Prannath. तो यहाँ किस <laughs> नींद नहीं आती ना सुंदर साथ जी? आज लगातार चल रहा है बीच में। तो ध्यान में फिर कहाँ जाएंगे कि माता जी मेरे को तो बहुत जल्दी है। किसने बोला? अरे वहां देवचंद्र जी थोड़ी जाएंगे। इसलिए मैं बार बार सिखाती हूँ, जैसे बच्चों को पढ़ाते हैं ऐसे मैं सिखा रही, तो फिर देवचंद्र जी इसी तन में रहना है क्या? ऊपर जाना ही नहीं है। वहां कौन गए? उसने बोला माता जी मेरे को तो बहुत जल्दी है, आप ऐसा कीजिए ने, जो मिठाई भोजन में जो कुछ बनाया है, गुंगरी जो भी हो, मेरे को साथ में वानगी जो भी हो मेरे को बांध दीजिए, मैं साथ में लेकर जाऊं और कान्हा के साथ वनों में खाऊंगी। माता जी ने साथ में मिठाई जो भी घर में था वो बांध दिया और राधिका जी लेकर वन में चली गई। वहां जाकर टोली टोली में, वहां जाकर जो टोली टोली में कृष्ण खेल रहे थे, वहां जाकर राधिका जी ने क्या पूछा, क्या बोला? मेरे को तो कृष्ण जी को मिलना है। किसको मिलना है? क्योंकि वो पहले क्या देख के आई थी? अगले ब्रज रास में क्या देखा था? कृष्ण जी को तो देखा था। अभी ध्यान किसका कर रही है? फिर आगे जाके किसका करेगी? अक्षरा, श्री राज जी। हाँ सुंदर सा जी समझ गए आप? तो यहां सुंदर सा जी ऊपर गए, बोले क्या बोले, क्या बोले कि मेरे को तो कृष्ण जी को मिलना है। तभी टोली टोली में जो बाल गोपाल खेल रहे थे उसने बोला कि यहाँ तो हर टोली में कृष्ण है, किस कृष्ण को मिलना है? यहाँ तो हर टोली में कृष्ण है, किस टोली के किस कृष्ण को मिलना है? तभी राधिका जी ने बोला कि मेरे को तो नंद कृष्ण को मिलना है। तभी बोला कि इतने बड़े गोकुल गांव में कितनी जनसंख्या थी गोकुल में? अरे छत्तीस हजार तो आत्माएं उतरी थी, छत्तीस हजार तो चौबीस हजार कुमारिकाएं, और बारह हजार ब्रह्मात्मा है, तो छत्तीस हजार तो इतना तन तो ऐसे ऐसे ही था। और जनसंख्या बढ़ाओ गोप बालकों की। इतनी जनसंख्या में उसने बोला कि बहुत नंद के कृष्ण है, तो किस नंद के कृष्ण को मिलना है? फिर राधिका जी तो आश्चर्य में पड़ गई। फिर क्या बोला कि मेरे को तो जसोदानंद के कृष्ण को मिलना है। तभी बोला कि जसोदानंद के कृष्ण को मिलना है ने, तो जो टोली वहां है ने, ग्रुप में अपने खेल रहे ने, वो टोली में जाओ, वहां जसोदानंद वाले कृष्ण खेल रहे। तो सुंदर साथ जी एक बात आप समझ लो, कृष्ण कितने नाम है? बहुत कृष्ण थे ने। ये किसने बताया? लालदास जी महाराज ने। उसके अंदर बैठकर किसने बताया? धामधनी राज्य ने पांच शक्तियों को बैठकर बताया ने। ये मेरी और तुम्हारी बात तो नहीं है ना, किसी की बनाई बनाई हुई, कोई संत विद्वान किसी की बनाई हुई तो बात नहीं है ना। अभी तक साहेब में छठे दिन में किसको शोभा दी? लालदास जी महाराज को। है तो बहुत कृष्ण है, क्या सबके हमारे पति बनेंगे? आज आप जवाब दो, बनना चाहिए ना, सब हमारे पति होना चाहिए, क्योंकि सबके नाम कृष्ण है। है ना सुंदर साथ जी? मैं इतने दिनों से स्पष्टीकरण करती आ रही हूं, मैंने बहुत बार तीन दिन लगातार लगी रही कि नाम और रूप को छोड़ दो, भले ब्रज में लीला करने वाले ही हमारे प्राण, बोलिए हमारे प्राण ना थे, रास में खेलने वाले हमारे प्राण ना थे, मोहम्मद साहिब के रूप में जोश की शक्ति आने वाली हमारे धाम धनी अक्षरातीत की थी। चौथे दिन में देवचंद्र जी के अंदर लीला करने वाले आवेश स्वरूप हमारे अक्षरातीत प्राण ना थे। और पांचवें दिन में मेराज ठाकुर के तन में आने वाली शक्ति भी हमारे प्राण Prannath अक्षरातीत कोई नाम नहीं है, वो अक्षर से भरे એટલે अक्षरातीत है और प्राणों के नाथ है सुंदर साथ जी। तो पांचों दिनों में जो अलग अलग तन के नाम धारण किए, वो तन को छोड़कर तो चले गए। ब्रज का तन ब्रज में छोड़ दिया या नहीं छोड़ दिया? तो मैंने पहले दिन भी बताया, राज की ब्रज की लीला शुरू हुई तभी मैंने बताया था कि भाई आत्मा कभी जन्म मरण के चक्र में गर्भ में नहीं पड़ती है, तो परमात्मा गर्भ में नहीं जाता। तो कृष्ण वाला व्रज का तन कहाँ छोड़ दिया? ब्रज में छोड़ दिया ने। उसके बाद वो रास में गए। फिर रास वाला नूरी तन कहाँ अखंड हो गया? शबली के महाकारण में, वो भी छोड़ दिया ने। फिर तीसरे दिन में मोहम्मद के रूप में आए, तो उसका नाम क्या पड़ा? मोहम्मद साहेब। और चौथे दिन में तन का नाम क्या पड़ा? देव चंद्र जी। और पांचवें दिन में तन का नाम क्या पड़ा? मेराज ठाकुर। क्या मेरी बात है ये घर की?
किसने बताई? ये राज जी ने बताया। किसने बताया? तो शांत सुंदर साजी, रूप, तत्व, नाम और गुण, चार चीज मत भूलना। नाम, तत्व, गुण और रूप। जिसने रूप धारण किया उसका नाम पड़ेगा। जिसने पांच तत्व वाला शरीर धारण किया, चाहे ब्रज बिहारी का हो, चाहे रास बिहारी का हो, चाहे मोहम्मद का हो, चाहे देवचंद्र जी का हो, नौ देहुरी में उसको भी समाधि दी है नहीं दी? देवचंद्र जी को भी अंतिम लीला के बाद नव देहुरी जहाँ जामनगर में है, तो तन के, तन को हम पहचानेंगे तो हमारी लीला कभी भी हम पहचान नहीं पाएंगे। और पांचवें दिन में मेहराज के तन में भी सुंदर साजी महामती के धाम दिल में अक्षरातीत लीला कर रहे। तो यहाँ भी बताया सुंदर साथ जी, क्या बताया? तो सब कृष्ण कृष्ण है तो सब हमारे पति नहीं बनते। ये तो कितने नंद थे, कितने कृष्ण थे, कितने वहां अलग-अलग नाम थे, लेकिन उसके अंदर किसकी शक्ति के लिए वो गए थे? अंदर रासेश्वरी की शक्ति बैठी थी ना, बांके बिहारी की शक्ति के लिए राधिका जी गई थी, तन के लिए नहीं गई थी। तो हो सुंदर साथ जी, राधिका जी का कृष्ण जी ने बोला कि चलो हम दोनों साथ में बैठकर बातें करें। तब राधिका जी हंस रही है, नहीं दुखी हो रही है, कृष्ण जी मंद मंद हंस रहे हैं। जब मिले ना, दोनों का मिलन हुआ कहाँ? वन में, गोप बालकों की टोली में। गोप बालकों को बोल दिया और राधिका जी हंस दुखी होते होते बोले, जब कृष्ण ने बोला ने, अरे राधिका जी मैं कब से आपकी राह दिख रहा हूं, मैं आपका इंतजार कर रहा था कि कब आएगी राधिका जी, कब आएगी। तब क्या बोला पता राधिका जी ने, देवचंद्र जी के रूप में जो वहां राधिका जी गई ना, उसने बोला अरे छलिया नटखट, मैं कब से आपको ढूंढ रही हूं, कितनी टोली में पूछ लिया, सब बोल रहे यहाँ कृष्ण है, सब बोल रहे यहाँ कृष्ण है, तू था क्या, मेरे को पता नहीं था। ऐसे पर्दे मेरे पर आपको दर्द नहीं आ रहा है क्या, मेरे पर दया नहीं आ रही है आपको? तभी कृष्ण ने बोला कि आप कर तो, आप पर तो मेरे को दया आ रही है, इसलिए तो मैं आपका इंतजार कर रहा था। चलो ना हम मीठी मीठी बातें करेंगे साथ में बैठकर। और गोप बालकों को बोला कि आप ऐसा करो, जो घुंघरी रुमाल में छटके वो पानी निकाल रहे थे ना दबा कर ऐसे, तो ऐसे करो, ये मिठाई, राधिका जी ने बोला कि मैं मिठाई भी लेकर आई हूँ, तो उसने बोला कि दोनों साथ में मिलाकर हमको दो भाग देना, कितना? दो हिस्सा, दो हिस्सा मेरे को देना, क्योंकि मेरे साथ और कौन है आज?
तो सुंदर साथ जी, हम भी राज जी के साथ ऐसा सुख ले जैसे राधिका जी यहाँ बैठे बैठे क्या सुख ले रही थी देवचंद्र जी, वहां जाकर सुख लेते थे ने। तो कई सुंदर साथ बोलते हैं कि क्या राज्य का दीदार होता है यहाँ ध्यान में बैठने के बाद? होता सुंदर साथ जी। वाणी मिलने से पहले, वाणी अवतरण होने से पहले जो देवचंद्र जी को दर्शन दे दिया, तो अक्षरातीत अंगनाओं को कभी अलग करेंगे? जो रास विहारी कृष्ण ने राधिका जी को अलग नहीं किया, तो जिसका हम अंग है वो अक्षरातीत कभी उसकी आत्माओं को, आह्लादिनी को अलग करेगा क्या? बोलो श्री। तो पक्का आपको दीदार धाम धनी देंगे ही देंगे सुंदर साथ जी। और क्या आगे लीला हुई? अपने घर में सेवा करते करते उसका सुंदर साथ जी ध्यान भी करने लगे। ध्यान करते करते ये प्रसाद जब लेने गए, जब प्रसाद लेने गए ना, ध्यान की बात मैंने अंतिम में छोड़ी, वहां की बात पूरी हो गई, दो हिस्से हाथ में दे दिए ने, लेकिन हाथ वहां कहाँ का था? नूरी तन का। कहाँ का था? आप एक एक शब्द पर जाइए ने, वहां किस तन में गई थी? नूरी तन था वहां। तो नूरी तन में जैसे दो हिस्से दिए, फिर यहाँ आंख कहाँ खुली? भूज। तो आप अपने घर में बैठे तो परमधाम में जाके आंख कहाँ खुलेगी? लेकिन सुख कहाँ का लेगे? परम धाम का लेगे। ऐसे यहाँ आंख खुली और सुंदर सा जी आंख खुलने के बाद ध्यान टूट गया। जिस स्वरूप का जो दर्शन कर रहे थे वो स्वरूप भी हट गया और वो, वो स्वरूप को ध्यान में रखकर कौन? राधिका जी, देवचंद्र जी के अंदर श्यामा जी, अभी श्यामा जी को पहचान नहीं हुई है, उस स्वरूप को ध्यान में रखकर घर में आके उसका ध्यान भी करने लगे और आगे सेवा भी करने लगे और रोज ही चर्चा हरिदास जी की सुनते रहे। घर में भी अपने भागवत पधरा के चर्चा पठन चिंतन मनन करते रहे और नैनों में नीर भी झरने लगे, उस स्वरूप का रोज भोग भी लगाने लगे। और आगे हरिदास जी ने बताया कि आपको और ज्ञान अर्जित करना है और आपको ज्ञान अर्जित करना है तो अभी मेरी, मेरा जो अंदर का स्तर था, मेरे जो कहने का अंदर की अवस्था थी वो यहाँ सीमित हो गई। और जो आगे के आपको ज्ञान जानना है, आगे का ज्ञान जानना है तो आप आगे जामनगर, नवानगर, तब ये छोटी काशी से नाम से जाना जाता था, तो वहां हालार देश, चौपाई में क्या बताया? हालार देश नवानगर नौतनपुरी चले जाओ। तो वहां देवचंद्र जी नवानगर नौतनपुरी सुंदर साथ जी जाते अपने माता पिता और लीलबाई सबको लेकर हालार देश में पहुंचते हैं। तो आज हम नौतनपुरी में पहुंच गए। चलो वहां माता पिता और लीलबाई के साथ हालार देश नवानगर नौतनपुरी पहुंचे। तभी उस टाइम सुंदर शाह जी उसकी उम्र कितनी थी? 26 साल की। घर से निकले, हम बात को जोड़ दे पूरा 2 मिनट में। घर से निकले तभी भया वर्ष ग्यारहवा तब मन भयो विचार में कौन कहाँ से आया और कहाँ है मेरो भरथार। 4 साल तक तो मारवाड़ प्रदेश में खोज की, उसके बाद 16 साल की उम्र में वो घर से निकले। फिर 4 साल अलग-अलग मतपंथों में खोज की, फिर 4 साल हरिदासी के वहां चले गए। ऐसे ऐसे 26 साल की उम्र हो गई। तो विक्रम संवत 1664 का समय आ गया। जामनगर हालार देश नवानगर नौतनपुरी पहुंचे, तभी विक्रम संवत 1664 का समय आ गया। और वहां तभी उस टाइम पे छोटी काशी नाम से जाना जाता था। तभी पुष्टि मार्ग संप्रदाय का बहुत प्रचार प्रसार तभी वहां था। राधा वल्लभी मार्ग, गोसाई जी परंपरा, भागवत का बहुत प्रचार प्रसार था उस टाइम पे। तो वहां कांजी भट्ट कथा किया करते थे। कौन और किसकी कथा करते थे? भागवत की कथा करते थे। और वहां किस स्थान पर कथा होती थी? श्याम जी के देवल में। कहा? श्याम जी के देवल में कथा कहे कांजी भट्ट। तो वहां जाकर पहले तो चाकला मंदिर में उतरते हैं। कहाँ उतरते हैं? अभी गांगजी भाई के घर पे नहीं पहुंचे हैं, चाकला मंदिर में उतरते हैं। और वहां जाके श्याम जी मंदिर नजदीक में पड़ते हैं सुंदर साथ जी। और रोज ही कांजी भट्ट के वहां चर्चा के लिए जाते और अपना एक नियम बना लिया, अपना एक प्रण बना लिया कि मैं आत्म को आहार दे दूंगा, उसके बाद शरीर को आहार दूंगा, शरीर को जलपान तब कराऊंगा कि पहले मैं आत्मा को आहार दूंगा। तो वहां जाके कथा श्रवण करने लगे कांजी भट्ट के वहां। लेकिन वहां जो श्रीमंत चौधरी और लोग थे, जो वो लोग एक विवाद खड़ा कर दिया, उसके साथ रबद करने लगे, झगड़े करने लगे। लेकिन देवचंद्र जी के ऊपर उसकी असर नहीं पड़ी। और उसके आगे हम बढ़े सुंदर साथ जी, जहां जहां प्रसंग आता जाएगा मैं बात को जोड़ के आगे विस्तार करूंगी। तो उसकी निष्ठा ऐसी थी देवचंद्र जी की कि जब कथा सुनने के लिए रोज ही एक ही जगह बैठते थे, एक ही आसन पर बैठते थे और एक दिन की भी उसकी सुंदर शाह जी गैर हाजिरी भी नहीं थी और ऐसा भी नहीं। और जब चालू होती थी उसकी चर्चा, उससे पहले वो पांच मिनट आ जाते थे। वो किसकी बात है? बोलिए श्री, किसकी बात है सुंदर शाह जी? ये क्या देवचंद्र जी कांजी भट्ट के मंदिर में सुन रहे हैं? अभी कौन सुन रहे चर्चा? कौन सुन रहे चर्चा? हम सुन रहे हैं। सुंदर शाह जी पांच मिनट, आज आप यहां बैठो, कल वहां बैठे हो, परसों वहां बैठो, क्योंकि आगे पीछे आते ना, कई बार आधे घंटे देरी से आते, कई बार पंद्रह मिनट लेट आते, कई बार पहले भी आ जाते, कई बार अंतिम में भी आते। तो सुंदर शाह जी यहाँ एक निष्ठा की भक्ति का दर्शन करा रहे। धामधनी किसकी, किसका दर्शन करा रहे? निष्ठा वाली, निष्ठा निष्ठा और निष्ठा। और वहां आके जब कांजी भट्ट तभी भागवत खोलते थे जब देवचंद्र जी आ जाते थे। कई बार आगे पीछे हो जाता घर में से निकलने के लिए, तो क्या होता था, एक दो श्लोक पढ़ लिया, उसकी चर्चा हो गई, तो फिर देवचंद्र जी आते तो उसका श्लोक का फिर वर्णन करते थे विस्तार से। और कई बार मान लो कि वो छूट गया तो घर पे जाके पुस्तक भागवत खोलवा के वहां चर्चा सुनते थे। तो ऐसी निष्ठा देखकर देवचंद्र जी की कांजी भट्ट ने भी एक निर्णय ले लिया कि जब तक देवचंद्र जी नहीं आएगा तब तक मैं भागवत नहीं खोलूंगा। तो ऐसी निष्ठा वाली चर्चा जो सुनते थे, तो श्रीमंत चौधरियों ने देखा कि एक छिद्र खड़ा किया ने, पहले एक छिद्र छोटा सा खड़ा करेंगे कि देवचंद्र जी के पास उसकी क्या आई है, वो क्या देते हैं उसका, उससे क्या रोजगारी चलती है उसकी। जब वो देवचंद्र नहीं आते तब तक वो भागवत नहीं खोलते हैं। तो फिर श्रीमंत चौधरी लोगों ने बोला कांजी भट्ट को कि देवचंद्र जी से तुम्हारी रोजगारी चलती है क्या? तब कांजी भट्ट ने बोला कि देवचंद्र जी तो बेचारे गरीब है, उससे क्या मिलेगा, आप धनवान हो, आप पैसादार हो, जो कुछ मिल रहा है वो तो तुमसे मिलेगा, लेकिन मैं किसी के आधार पर, मैं किसी के ऊपर कोई आधार रखकर मैं चर्चा नहीं कर रहा हूं। मैं तो अपने आराध्य श्याम जो कृष्ण है उसके प्रति मेरा पूरा भाव रहता है, मैं उसकी भक्ति करता हूं, तो उसका भाव लेकर मैं चर्चा कर रहा हूं, मेरे को तो किसी से रोजगारी नहीं है। ये बात कहकर सुंदर शाह जी उसने बोला कि देवचंद्र जी के अंदर कितनी लगन है, कितनी अंदर की तड़प है, जिज्ञासा है कि जब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ जाता तो घर पे आके भागवत खोला कर चर्चा करवाता मेरे से, और कई बार वो मंदिर में भी पहुंच जाता तो वहां भी खुलवा कर करवाता। आपके अंदर आप बहुत साल से सुनते आ रहे हो, बहुत साल से सुनते आ रहे हो, आपके अंदर मैं कभी भी इतनी लगन देखी, इतनी तड़प, इतनी जिज्ञासा देखी नहीं है। देखो देवचंद्र जी को, तो सुंदर साथ ये किसकी चर्चा है? हमारी। हम बहुत टाइम से सुनते आ रहे हैं, इस कान से सुना, इस कान से। जैसे श्रीमंत चौधरी कौन बैठे अभी? हम बनकर बैठे। कौन बैठे? श्रीमंत चौधरी हम है सुंदर साथ जी, वो लोग नहीं है। और हम भी आसपास के सुंदर साथ का छिद्र ही ढूंढते रहते, हम हमारी ओर नहीं देखते। मैंने एक दिन बोला था, पता है कि ज्योत्सना ने कभी भी ज्योत्सना को देखा, कोई दिन ज्योत्सना ने ज्योत्सना को नहीं देखा, ज्योत्सना ने पूरे संसार को देखा, समाज के लोगों को देखा और उसकी निंदा चुगली की और उसके अंदर छिद्र ढूंढा, उसकी बुराई हमने खोजी। लेकिन मेरे अंदर का कभी मैंने बुराई देखी? कभी हम हमारे अंदर को कभी देखा? तो श्रीमंत चौधरी कौन है? हम तो है। वो किसकी बुराई देखते थे और किसके अंदर एक छिद्र ढूंढते थे? दूसरे के अंदर। और बहुत टाइम से सुनते आ रहे हैं, लेकिन अंदर कुछ गया नहीं। और कोई पहले एक दृष्टांत या दाखला देते थे कि तीन पुतली थी, एक पुतली को सुनाते, मैं ये नहीं कहूंगी, ऐसे दृष्टांत वाली बात मैं नहीं कहूंगी, बीच में मेरे पास टाइम भी नहीं है। एक पुतली एक दुकानदार ने अपने घर दुकान में, शॉप में तीन पुतली वाली मूर्ति वाली तीन पुतली रखी, मूर्ति के रूप में तीन पुतलियां रखी। एक पुतली की कीमत एक हजार, एक की पचास हजार और एक की एक लाख। लेकिन तीनों देखने में समान थी। उसका जो ऊपर का वस्त्र धारण करवाया था वो भी समान था, आभूषण पहनाया था वो भी समान था, लेकिन एक की एक हजार, एक की पचास हजार और एक की एक लाख। ऐसा क्यों? जब दुकानदार को उस व्यक्ति ने खरीदने के लिए गए पूछे तो उसने बोला, दुकानदार ने बोला कि एक पुतली के अंदर आप एक मैं आपको एक छोटी सी पतली सी सड़ी देता हूं, इतनी सी, आप ऐसा करो उसमें सोई को इस तरफ से आप भोंके के अंदर डालेंगे तो इस तरफ से निकल जाएगी, जो निकल जाएगी उस तरफ से उस तरफ वो एक हजार वाली, और इस तरफ से आप डालेंगे और यहां तक जो आएगी वो पचास हजार की पुतली है, और जो एक पुतली को यहां डालकर यहां नहीं हार्ट हृदय तक जाएगी वो एक लाख वाली।
किसकी बात की? कौन श्रीमंत चौधरी है? कौन है? हम है ना सुंदर साथ जी। तो हम एक हजार वाले बनना है या पचास हजार वाला या एक लाख वाला? सुंदर साथ जी, बहुत टाइम से हम बीस तीस वर्ष से सुनते आ रहे हैं, मैं किसी की बात नहीं कहती हूँ, हम बीस साल से सुनते आ रहे हैं ऐसी चर्चा, तीस साल से सुनते आ रहे हैं, परंपरा से बहुत बीतक के मंदिरों में सुन ली। मैं दूसरी आत्माओं को क्यों कहूँ, मैं अपने पर तो लूँ। मेरी भी सुनते सुनते पैंतालीस साल की उम्र हो गई, अभी मैं पचास हजार वाली बनी। बोलिए श्री Prannath. किसको कह रहे हैं? हम सबको कह रहे हैं। परंपरा वाला ज्ञान सुनना नहीं है, भले थोड़ा ही सुने, लेकिन हमारे अंदर अंतस्करण तक जाना चाहिए सुंदर साथ जी। और मैंने बहुत बार आपकी कह चुकी कि ज्ञान तो इतनी दृढ़ता के साथ लो सुंदर साथ जी कि एक बार आप पढ़ लो ने। कई बहनें बोलती है कि ज्योत्सना बहन तुम लगातार दो घंटे तक बोलती रहती हो, कैसे बोलती हो ऐसे खोल के बिना? हम यहाँ से सुनने के बाद, दो घंटे का सुनने के बाद जब नीचे उतरे ने तो किसी को पांच मिनट भी नहीं सुना सकते। मैंने बोला ऐसा तो नहीं होता, आप ध्यान से नहीं सुनते होगे। ऐसा करो, इतने दिन सुनने के बाद पांच मिनट तो पड़ोसी को सुनाना, ज्यादा मत याद रखो, थोड़ा तो आप याद रखो और पांच पांच मिनट पड़ोसी को सुनाते रहो, उस आत्मा को भी ज्ञान का प्रकाश करो और सत्य को समझाओ। सुंदर साथ जी, मैं आपके पास ये बात रखूंगी कि वहां तीन पुतली की बात की, तो तीन पुतलियों में श्रीमंत चौधरी कौन है? हमें वो लोग बहुत टाइम से सुनते आ रहे थे, लेकिन अंदर परिवर्तन आया नहीं था। तो हमारे अंदर परिवर्तन आना चाहिए। हम किसी की ओर आगे पीछे इधर उधर देखना नहीं है। जब चर्चा प्रारंभ हुई तो किसकी ओर देखना है? धामधनी की बातों की ओर। हमारे अंदर ये रस को उतारना है। कौन आए, कौन गए, कौन उठे, कौन पीछे से आए, ये आपको देखना। ये धामधनी देखेंगे कि मेरी आत्मा कौन देरी से आई और कौन पहले आई। आपको न्याय करने का अधिकार नहीं है। तो यहाँ श्रीमंत चौधरी लोगों ने क्या बताया कि तुम्हारा रोजगार इससे क्या है? तब देवचंद हरिदासी ने बोला कि जो मिलता है वो तो आपसे मिलता है। तो फिर मौन रहकर घर पे चले गए, लेकिन अंदर का क्रोध कम नहीं हुआ, अंदर का द्वेष, अंदर का राग कम नहीं हुआ। ये किसकी बात है? आप सुन लोगे तब तक तो यहाँ अच्छा लगेगा, घर में जाके सोचेंगे कि ज्योत्सना बेन ने वो बात उस माध्यम से कह दी, देखो जो छिद्र आया ना वो बात उस माध्यम से कह दी, जो देखो ऐसे नहीं कह पाती लेकिन माध्यम बना तो वो बात रख ली।
क्या आ गया? फिर मन बदल गया ना। लेकिन मेरी बात थी या राज जी की बात थी? मैं वाणी के माध्यम से ली ना आपको, मेरी अपनी बात को ऐड की, कोई मैं मिलान किया, अपनी बात का लिया, घर का, बाम्भोलिया परिवार का। मैं कोई बाम्भोलिया परिवार की बात यहां से ली कभी भी? किसकी बात कर रही हूं मैं? राज जी की। सुंदर साथ जी, मैं आपको यह समझा रही हूं, ये श्रीमान चौधरियों की बात है नहीं है, ये हम ही है। फिर आगे बोला कि अंदर का क्रोध नहीं गया, फिर सब मित्र मंडल एकत्रित हुए तो हम भी एकत्रित होते हैं ना। फिर उसने सबने एक फाइनल किया कि आज तो अलग छिद्र ढूंढना ही ढूंढना, कल तो पकड़ में आया नहीं, क्योंकि बन गए ना, बात तो बन गई, पकड़ में आया नहीं, तो बोला कि आज तो छिद्र ढूंढना ही ढूंढना है। फिर आए, फिर उसके बाद एक पकड़ में आ गई। क्या बात आई कि देवचंद्र जी अग्यारस को सुनना पीछे तक साफ सुनाई रहा है ना, पीछे तक जो कोई अग्यारस को रहता हो तो ध्यान से सुने। आज अभी सबको राज्य ले लेंगे अठारह दिन में, कोई बचेगा नहीं उसकी बातों से। मैं भी आ गई, आप भी आ गए, समझ में आ रहा है? जब अठारहवां दिन पूरा होगा ने, तब हर विचार वाले आ जाएंगे बीच में, राज जी हर एक को ले लेंगे, कोई बचेगा, कोई बचेगा नहीं। अग्यारस वाले को आज ध्यान से सुनना कि देवचंद्र जी अग्यारस को भरपेट भोजन करते हैं, फुल खाना खा लेते हैं, और बारस को उपवास करते हैं, उपवास करते हैं। तो क्या तभी तो जल्दी जल्दी आ गए हो? आपको भी किसी को शिकायत करनी होती ना, अंदर रोष अग्नि भरी होती है ना, तो तभी हम आधे घंटे पहले आ जाते हैं यहाँ। कौन आए? श्रीमंत चौधरी। उस तभी रोज तो देर से आते थे, तभी कैसे आ गए? दस मिनट जल्दी आ गए, क्योंकि देवचंद्र जी पहुंचे इससे पहले उसकी बात करनी चाहिए ना। कोई किसी की बात करनी हो तो वो आ जाए, पर थोड़ी होती। उसके बाद बात नहीं होती। किसी की बात करनी है तो मधुबेन नहीं आई, इससे पहले मैं मधुबेन की बात रख लूं। तो देवचंद्र जी से पहले दस मिनट पहले आ गए और बात शुरू कर दी। कांजी भट्ट ने बोला, और जो श्रीमंत चौधरी लोग थे वो दस मिनट पहले आ गए और रोज से भरे हुए थे अंदर, शिकायत करने लगे। शिकायत की उसने बोला कि आपने एक ही भागवत के आधार पर सब धर्मशास्त्रों का प्रमाण देकर एक ही बात हमारे और देवचंद्र जी के बीच में एक ही सिद्धांत लागू होता है, एक ही सिद्धांत लागू होता है, तो एक ही धर्मशास्त्रों के आधार पर हमने सब नियम एक ही समान समझाया है, तो आज देवचंद्र जी अलग सिद्धांत क्यों अपना रहे हैं? क्या उसका कोई अलग प्रमाण है, उसका कोई अलग सिद्धांत है क्या? वो क्यों ऐसी उल्टी राह अपना रहे हैं? तो उसने बोला और आगे कि वही ऐसा किस धर्मशास्त्रों में लिखा है कि अग्यारस को फूल भरपेट भोजन करना और बारस को उपवास रखना। तभी उसने बोला कांजी भट्ट ने कि देवचंद्र जी सोच समझ कर ही करता होगा, ऐसे सोचे बिना कोई बात नहीं करता, लेकिन कोई बात नहीं, आप बैठो शांति से, उसको आने दो। दोनों जब साथ में ग्रुप मिलेंगे, दोनों व्यक्ति सामने सामने आएंगे, तभी बात का स्पष्टीकरण होगा ने। सुंदर शाह जी, हम कैसा कई बार ऐसा करते हैं कि हम एक ही हमारा न्याय मांगते हैं, हम अकेले अपना न्याय मांगते, तो जब झगड़ा अकेले से हुआ था क्या? जब दो पार्टी आमने सामने आई तभी झगड़ा हुआ था ने, तो न्याय भी दोनों पार्टी सामने आएगी तभी होगा ने। तो हम क्या करते, हम सच्चा होने के लिए, हम हमारे जात को सत्य सिद्ध करने के लिए पहले अकेले निर्णय करने के लिए चले जाते ना, लेकिन न्याय तो सत्य के आधार पर होगा। जब दोनों पार्टी आमने सामने आएगी तभी न्याय होगा ना, न्याय सत्य पर होगा। तो कांजी भट्ट ने बोला कि अभी वो आ जाएंगे, उसके बाद हम स्पष्टीकरण करेंगे। इतने में ही देवचंद्र जी आ गए और देवचंद्र जी आने के बाद रोस्ते तो भरे हुए थे, जल्दी बोले कि लो तुम्हारा देवचंद्र तुम्हारा आ गया, जल्दी से बात का स्पष्टीकरण कर दीजिए। फिर देवचंद्र जी को कांजी भट्ट ने पूछा कि देवचंद्र तू क्या ऐसा करता है? उसको तो पता ही था कि देवचंद्र ऐसा करता नहीं होगा, जो करता है वो सत्य के आधार पर करता होगा। तो उसने पूछा कि देवचंद्र तू ऐसा करता है क्या? तब कांजी भट्ट को जवाब दिया देवचंद्र जी ने कि हाँ, वो बात अटल सत्य है, मैं ऐसा ही करता हूं। तब सब ऐसे ही साथ में खड़े होकर बोले तो उसका स्पष्टीकरण हमारे सामने कीजिए। तब देवचंद्र जी ने बोला कि भागवत ग्रंथ है, जो आप भागवत ग्रंथ ही एक गुरुजी कांजी भट्ट आप चर्चा करते हो, तो भागवत में दसवें स्कंद में पार ब्रह्म की जो ब्रज और रास में जो लीलाएं हुई थी अखंड में, पार ब्रह्म की श्री कृष्ण के रूप में जो अखंड ब्रजरास की लीलाएं हुई थी, वो लीला कहाँ अखंड हुई? योग माया ब्रह्मांड में हुई है। वो लीला का वर्णन सुखदेव मुनि ने भागवत के दसवें स्कंद में रखा है। तो आप वही लीला का वर्णन रोज मेरे को सुनाते हो, अखंड का वर्णन सुनाते हो, तभी मेरी आत्मा को खुराक, आत्मा को आहार मिल जाता है। तो मैं सुख क्या करता हूं, किस दिन कि अग्यारस को तो आप चर्चा करते हो तभी मेरी आत्मा को आहार मिल जाता, लेकिन बारस को आप भंडारा करते हो, व्यास जी के पीछे भंडारा करते हो, तो बारस को चर्चा नहीं करते हो, तो मेरे को आत्मा का आहार नहीं मिलता। मैंने एक प्रण, मैंने एक नियम बनाया है कि मैं जलपान भी तब करूंगा, शरीर को आहार तभी दूंगा कि मेरी आत्मा को आहार मिल जाए। तो मेरे को रोज ही चर्चा मिलती है, लेकिन अग्यारस को तो चर्चा मिलती है, लेकिन बारस को चर्चा नहीं मिलती है। तो मैं बारस को उपवास करता हूं और अग्यारस को फूल भरपेट भोजन कर लेता हूं। तभी उसने बोला कि उसका जवाब दो, तो उसने बोला कि कैसे जवाब दे, मौन रह गए। फिर बोला कि उस बात को तो कोई विरला ही जानते हैं। कौन जानते हैं? कोई विरला ही जानते। तो कैसे जानते हैं? तो भागवत एक वृक्ष है, भागवत एक दरखत, एक वृक्ष है, उसकी जो डालियां है, टहनियां है, वो स्कंद है। जो बारह स्कंद है ना भागवत में, बारह स्कंद है, वो तीन सौ पैंतीस अध्याय है। भागवत में बारह स्कंद, तीन सौ पैंतीस अध्याय और अठारह हजार श्लोक है। तो उसने बताया कि भागवत एक दरखत वृक्ष है, उसकी डालियां स्कंद है और उसके जो अध्याय है उसकी छोटी छोटी डालियां है या पत्ते हैं, और उसके जो श्लोक है वो छोटे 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 जो पत्ते है वो है, उसके अंदर जो नस है वो उसके रगे है, वो उसके शब्द है। तो उसकी जो वृक्ष है उसकी एक डाली में कोई विरला ही पहुंचते, पूरे वृक्ष के में नहीं, पूरे वृक्ष में नहीं, उसकी एक डाली में तो कोई विरला ही पहुंचते हैं। तो हे देवचंद्र, तुमको तो धन्य धन्य है, तुम तो पूरे एक भागवत के वृक्ष की पूरी सब डालियों में, सब टहनियों में, टहनियों नहीं सिर्फ एक एक पत्तों में, तो उसके सिर्फ स्कंद नहीं, उसके सिर्फ अध्याय नहीं, उसके सिर्फ श्लोक नहीं, श्लोक के एक एक शब्द नहीं, एक एक शब्द ने एक एक के अंदर आप जा चुके हो।
तो इसमें कोई विरला ही पहुंचता है। ये बताया कि हमारे, हम तो आज कितने सालों से भागवत सुनते आ रहे हैं, लेकिन एक डाली में भी पहुंच नहीं पाए, और आपने तो पूरे दरखत को, पूरे भागवत को जान लिया, और उसके दसवें स्कंद में जो रस भरा हुआ है वो भी आपने जान लिया। तो हे देवचंद्र जी, तुमको धन्य धन्य है, तुम्हारी बुद्धि को भी धन्य धन्य है, जो जागृत बुद्धि से आप वो जान रहे हैं ना, उसके अंदर जागृत बुद्धि बैठी है सुंदर साथ जी। और आगे क्या घटना घटी तो उसने बताया देवचंद्र जी ने, इसलिए मैं ये श्रवण करके मेरे शरीर को आहार देता हूँ। तो वो लोग मौन हो गए, श्रीमंत चौधरी वैष्णव जन। और आगे बताया कि जो एकादशी है, एकादशी का हम वर्णन करके इस बात को यहाँ रखेंगे। हमारे पाँच सात मिनट बाकी है सुंदर साथ जी छह बजने में। तो ग्यारस का क्या महत्व है, एकादशी का क्या महत्व है, वो नारद पंचरात्र में बताया गया है। कहाँ? नारद पंचरात्र में एकादशी ने स्वयं अपने मुख से वर्णन किया है। क्या वर्णन किया है ये आप सुनिए। इससे पहले देवचंद्र जी ने कहा, क्या कहा कि हे वैष्णव जनों, आप अग्यारस रहते हो और उपवास करते हो। उपवास तो इसको कहते हैं कि पूरा दिन भूखे रहते हो। व्रत इसको कहते हैं कि जिस व्रत का आपने प्रण लिया, ध्यान से निष्ठाबंध पूरा करने का, उसको व्रत बोलते हैं, परब्रह्म का ध्यान को। लेकिन मैं आज जो अग्यारस का मैं बताने जा रहा हूं, देवचंद्र जी ने बोला कि अग्यारस का भागवत में लिखा गया है, आप खोल के देख लेना, भागवत के नौवें स्कंद में चौथे अध्याय में लिख लो आप, भागवत के नौवें स्कंद में चौथे अध्याय में राजा अमरीश की कथा आती है। राजा अमरीश की कथा के माध्यम से अग्यारस का महत्व बताया गया है। आज लोग अग्यारस को तो रहते हैं, लेकिन पीछे से क्या उपलब्धि प्राप्त होती है उसकी ओर देखते नहीं है। मैं उसका विस्तार से बताऊंगी। अग्यारस अग्यारस प्रवाह में सब रह तो रहते तो है, लेकिन भागवत का मैं प्रमाण देती हूँ, ये हमारे धर्म ग्रंथ का वाणी का नहीं, भागवत में सुखदेव मुनि ने नववें स्कंद में बताया और बताया कि हे वैष्णव जनों, हे आत्माओं, अग्यारस रहने के बाद तो आपको जो प्राप्ति होती है, सुख की, लोक की जो प्राप्ति होती है वो तो स्वर्ग की होती है। तो स्वर्ग में तो इंद्र आदि देवी देवता रहते हैं, तो आप पार ब्रह्म के रस का, जो अखंड ब्रज और रासलीला के वर्णन का भागवत के दसवें स्कंद में मैंने एक दिन बोला था ना कि भागवत के दसवें स्कंद पुष्टि मार्ग संप्रदाय में दसवें स्कंद को अपना हृदय मानते हैं। क्या मानते हैं? इस शरीर में से हृदय निकल जाए तो यह शरीर निश्चेतन बन जाता है। ऐसे भागवत में दसवें स्कंद निकल जाता तो उसमें कुछ बचता नहीं है। तो भागवत में बताया गया सुखदेव मुनि के माध्यम से कि तुम अग्यारस रहकर स्वर्ग की प्राप्ति करते हो, स्वर्ग का साधन बनाते हो, तो ये तो महाप्रलय में नाश होने वाला है, तो अग्यारस क्यों रहते हो? इससे अच्छा तो भागवत के दसवें स्कंद में जो अखंड ब्रज और रास की लीला है वो पढ़ो, उसका चिंतन मनन करो। वो रासेश्वर बांके बिहारी कृष्ण युगल स्वरूप रासेश्वरी कृष्ण और राधा का ध्यान करो, उस गोलोक की लीला में डूबो। वो लीला जो कुंज निकुंजों में हो रही है उस लीला में डूबकर आप वही सुख लो। और आप तो स्वर्ग अग्यारस रहकर स्वर्ग का साधन बना रहे हो। और आपके जो वल्लभाचार्य जी से है उसने क्या बताया है, सुबोधिनी में भी लिखा है कि भाई उसने तो अखंड ब्रज और रास का दसवें स्कंद पर वर्णन करके अखंड गौलोक का वर्णन किया है, तो इसकी ओर तो आप ध्यान भी नहीं देते हो। तो नौवें स्कंद में भी सुखदेव मुनि ने राजा अम्बरीश की कथा के माध्यम से संसार के जीवों को समझाया है। इससे पहले मैं नारद पंचरात्र में जो वर्णन किया गया है, स्वयं एकादशी, स्वयं एकादशी अपने मुख से कह रही है कि हे संसार के जीवों, कौन बोल रहा है? स्वयं एकादशी अग्यारस बोल रही है अपने मुखों से। नारद पंचरात्र में वर्णन किया गया है। एकादशी बोल रही कि हे संसार के जीवों, कालांतर में आने वाले समय में मैं भी, एकादशी बोल रही कि मैं भी पारब्रह्म परमात्मा के प्रसाद के एक कण से अखंड को प्राप्त हो सकूंगी। तो पर, पारब्रह्म परमात्मा के प्रसाद के एक कण के बराबर, एक कण के बराबर करोड़ों एकादशी का पुण्य तुच्छ है। परब्रह्म परमात्मा के एक कण के बराबर आप करोड़ों एकादशी रह लो, अग्यारस रह लो, लेकिन उसका पुण्य जो मिलेगा वो उसके समान तुच्छ है। जो एक पारब्रह्म परमात्मा को एक प्रसाद को एक कण ले लो, क्योंकि ब्रह्मा जी मछली बने ने, मछली बने और क्या बने, कौवा बने, लेकिन प्रसाद नहीं मिला था। और एकादशी ने नारद पंचरात्र में बताया कि हे आत्माओं, हे संसार के जीवों, अग्यारस का और आगे बताया कि आप होम, ध्यान से सुनना, होम, हवन, यज्ञ, दान, दक्षिणा या मंदिरों में, मठों में जाकर जो यात्रा करके आप पुण्य एकत्रित करते हो, लेकिन ये सब पुण्य हजारों साल से करते रहो, वो पुण्य जब पारब्रह्म परमात्मा के एक प्रसाद के एक कण के बराबर जब तुलना करेंगे तो वो तुच्छ है। तो आप स्वर्ग का साधन क्यों कर रहे हो? तो महाप्रलय में नाश होने वाला है। और आगे बता दिया, दो मिनट में हम बता दे सुंदर साथ जी, नौवें स्कंद में अमरीश की कथा में अमरीश राजा को एक प्रण था ग्यारस के दिन कि वो तब भोजन करता था, संध्या से पहले भोजन कर लेता था एकादशी के दिन। लेकिन उस दिन दुर्वासा मुनि आ गए, तो दुर्वासा मुनि बहुत क्रोधित थे, वो क्रोध के एक स्वरूप थे। तो उसके घर पे आए हुए तो अतिथि कहे ने, कहे जाते ने, तो अतिथि के रूप में दुर्वासा मुनि अमरीश राजा के घर पे आ गए। अमरीश ने पहले भी बोल दिया कि हे दुर्वासा, आप ऐसा करना, मेरा एक प्रण है, नियम है, संध्या समय पहले ही हम भोजन कर लेंगे। लेकिन दुर्वासा नहीं माने, उसने बोला कि मैं नदी किनारे स्नान करके आऊं, थोड़े मेरे शिष्यों को लेकर जाऊं, मैं पहले ही आ जाऊंगा। लेकिन वो संध्या समय पहले नहीं आ पाए। अमरीश राजा ने बहुत उसका इंतजार किया, फिर राह दिख दिख कर संध्या समय पहले उसने भोजन कर लिया। दुर्वासा इस संध्या समय के बाद घर पे आया, दुर्वासा मुनि, तो उसने उसको पता लगा कि मेरे अमरीश भक्त ने भोजन कर लिया है, तो वो क्रोधित हो गए। उसने एक श्राप भी दे दिया और एक राक्षसी उत्पन्न की। वो जब मारने के लिए गई, लेकिन विष्णु भगवान के चक्र उसके पीछे भागते जा रहे, पीछे भागते जा रहे, भागते भागते जब आगे गए, लेकिन दुर्वासा ओ, अमरीश को कुछ नहीं कर पाए। लेकिन आगे की कथा ऐसी है सुंदर साथ जी, वो थक गए, राक्षसी भी, विष्णु भगवान के चक्र भी उसके पीछे थक कर वो किसके पास गए? दुर्वासा मुनि के पास गए। दुर्वासा मुनि को पूछा कि मैं थक गया, किसी को हार हरा नहीं सका। उसने बोला कि विष्णु भगवान के पास जाओ, उसका चक्र है। विष्णु भगवान के पास गए तो विष्णु भगवान ने बोला कि मेरे भक्त जो अमरीश है उसका दिल आपने आज दुखाया है, तो वहां आप चले जाओ। तो फिर वो वहां चक्र गया और राक्षसी गई, उसके चरणों में पड़ गए और दुर्वासा मुनि भी उसके चरणों में पड़ गए। तो पीछे वाला क्या है वो तरफ वो नहीं देखते। तो जो अग्यारस का महत्व है वो ऐसा है सुंदर साथ जी। लेकिन अग्यारस का एक व्रत रहने के बाद, हम उपवास करने के बाद भी स्वर्ग की प्राप्ति होती है। स्वर्ग में तो महाप्रलय में नाश हो जाएगा, तो हमारे जीव का ठिकाना कहाँ रहेगा सुंदर साथ जी? तो हमारा जीव का ठिकाना कहाँ है? अखंड ब्रज और रास में अभी वहां बात पहुंची है ना, कहाँ बात पहुंची है? अग्यारस के तरफ। तो उसने वो छिद्र भी ढूंढा, लेकिन वो मौन रह गए। उसने बोला कि हे देवचंद्र जी, आपकी बुद्धि को तो धन्य है, इतने विचार आपके श्रेष्ठ है, हमारे अंदर तो इतने विचार नहीं है। वहाँ कुछ चला नहीं। और आगे का जो सुंदर साथ जी है, तब ही भद्र बेस होय के आय के बैठे पास, पूछा नाम सुमरन काहू का लिया है, कहिया सन्यासी का कर विश्वास। महामती कहे ये साथ जी, ये नौतनपुरी की हकीकत, और भी आगे की कहो, भई जो बीतक ईत, भई जो बीतक ईत। बोलो श्री Prannath श्री Satguru धाम के स्वामी श्री लालदास जी तीनों पुरी समस्त सुंदर प्रणाम।